हेलो बच्चों, गुड इवनिंग सभी बच्चों को। Class 12th वाले बच्चों का चैप्टर नंबर 15 जो अपना जैव विविधता और संरक्षण वाला एनवायरनमेंट वाला एक चैप्टर है, उसको आज अपन कंप्लीट करने वाले हैं। ये चैप्टर अपन ने एप्लीकेशन पे किया था और काफी कुछ यहाँ से कभी-कभी, जैसे मैंने कहा चैप्टर नंबर 13, 14 और 15 अब जो सिलेबस में है, रिड्यूस की बात नहीं करें तो उनमें से अगर आते हैं तो 13, 14 से आ जाते हैं क्वेश्चन, और अगर 13 या 15 से भी आ जाते हैं क्वेश्चन, तो यहाँ पे कौन-कौन से क्वेश्चन है, हालाँकि कम आते हैं 15 से, लेकिन फिर भी कुछ क्वेश्चन है जो बेसिकली बार-बार रिपीट होते रहते हैं, और उसी को अपन आज देखेंगे कि कौन-कौन से बोर्ड में, कौन-कौन से साल में, कहाँ-कहाँ पे क्या-क्या क्वेश्चन आया है, किस-किस टॉपिक से। एक दो छोटे-छोटे टॉपिक है इनको और मैंने अपनी जो डिटेल क्लास है उससे भी थोड़ा सा बढ़ाया है, क्योंकि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है अपने उनको देखते हुए उनको बढ़ाने की मुझे जरूरत लगी तो मैंने बढ़ा दिया। तो शुरू करते हैं आज का अपना जो One-Shot है उसको, और सबके सब यहाँ पे आ गए हैं। I hope सभी के सभी जो है टाइम पर आ जाएँगे और One-Shot ज्वाइन कर लेंगे। दोस्त आ गई हैं, शक्ति आ गई हैं, उसके बाद आकृति आ गई हैं, अंजलि आ गई है, Anupam, miss unknown, Rudraksh, girl and art craft, miss attitude, Rudraksh, Pragati, Faheem. Faheem कह रहे हैं कि 28 जनवरी से मेरा फाइनल एग्जाम है, 11th class का बच्चा हूँ, 12th के लिए Learn and Share से जुड़ना चाहता हूँ। तो बिल्कुल आप जुड़ सकते हैं, नीचे नंबर है और वहाँ पे आप कॉल करके जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए वो इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं। न्यू अग्नि बैच के बारे में जो भी आपको चाहिए वहाँ पे मिल जाएगा। रिया है, ज्योति है, कार्तिकेय है, it's F lover है, उसके बाद मिस एटीट्यूड है। धीरे धीरे आ रहे हैं बच्चे, थोड़ा सा कम ही दिख रहे हैं, आ जाएँगे। अपन अपना काम करते हैं और आज के One-Shot की शुरुआत करते हैं। जैव विविधता और संरक्षण जो अपना चैप्टर 15 है, और पुरानी एनसीईआरटी के हिसाब से, नई वाली के हिसाब से आ, दो चैप्टर और कम कर लो, है ना, तेरहवां चैप्टर होगा। तो One-Shot की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला जो कि अपना शब्द है जैव विविधता, यानी कि Biodiversity, तो उसके बारे में अपन को पढ़ना है। और सवाल के पहले बोर्ड पे, पहली स्लाइड पे यूपी 2019-22 के अंदर और 23 के अंदर भी, और बिहार 19 और 23 के अंदर भी यहाँ पे क्वेश्चन आया है। सबसे पहला तो यही है कि जैव विविधता की परिभाषा। अब ये जैव विविधता की परिभाषा ऐसे शॉर्ट टाइप में नहीं पूछी हुई है, ये लॉन्ग आंसर्स के साथ ऐड करके आपको पूछी हुई है। इसके साथ कुछ और भी ऐड करा हुआ है, वो अभी अपन जानेंगे नीचे क्या क्या ऐड करा हुआ है। जैसे क्वेश्चन आया है भाई जैव विविधता क्या है और जैव विविधता के प्रकार बताइए, संगठन बताइए, घटक बताइए, स्तर बताइए। आप बोलेंगे ये सब क्या होता है, तो वो अभी अपन नीचे देखने वाले हैं। सबसे पहला कि जैव विविधता शब्द आया कहाँ से, तो हर हिंदी शब्द, इंग्लिश से आया हुआ होता है, ये तो अपन को पता ही है। तो मेन इसका शब्द जो है वो Biodiversity है और ये ग्रीक शब्द है जिसमें बायो का अर्थ तो अपन को पता है जीवन या जैव, ठीक है। और डाइवर्सिटी जो कि एक लेटिन शब्द है वो डाइवर्स से आया हुआ है और इसका मतलब होता है विभिन्नता, इसीलिए अपना हिंदी शब्द है जैव विविधता, यानी कि जीवों में विभिन्नता, जीवों में पाए जाने वाली। अगर आपको परिभाषा लिखनी है इसकी तो कैसे लिखोगे बच्चों? ये तो इसका अर्थ बता दिया कि पृथ्वी पर या प्रकृति पर पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के जीवों में जो विभिन्नताएं पाई जाती हैं, जो वैरायटी पाई जाती है, उसे हम क्या कहते हैं? जैव विविधता कहते हैं। दूसरा अपना जो यहाँ पे टॉपिक है कि पृथ्वी पर जीवों की विविधता, इसका अर्थ निकलता है। एक जो यहाँ पे पॉइंट आने वाला है, कई बच्चों को उसमें बड़ा सा कंफ्यूजन है, तो अपना कंफ्यूजन थोड़ा सा क्लियर करें। जैव विविधता शब्द किसने दिया था? तो 1985 में एक वैज्ञानिक है डब्ल्यू जी रोजेन, इन्होंने जैव विविधता शब्द दिया था। तो अब सारा ध्यान इधर लेके आएँगे, और ये मैंने क्लास में भी बताया था लेकिन फिर से एक बार बता रही हूँ। कई बुक्स में लिखा हुआ है कि जैव विविधता शब्द विल्सन ने दिया था। देखो बच्चों, दो तीन बातें हैं। विल्सन ने जैव विविधता को पॉपुलर किया है, ऐसे लाइन लिखी हुई है कि जैव विविधता को शब्द को लोकप्रिय करने का काम, लोकप्रिय करने का काम जो है वो विल्सन ने किया था। और जैव विविधता पे काम भी ज्यादा इन्होंने किए हैं। लेकिन अगर आप गूगल देखेंगे, आप कोई कंपटीशन एग्जाम की बात करेंगे और अदर जगहों पे पढ़ेंगे जो अच्छी ऑथेंटिक बुक्स हैं, उनमें ये लिखा हुआ है कि जैव विविधता शब्द 1985 में डब्ल्यू जी रॉनसन ने दिया था। आपको यही लिखना है और भगवान से दुआ करना कि ये क्वेश्चन नहीं आए, आए तो ऑब्जेक्टिव में आया और उसमें से कोई एक ही ऑप्शन हो, क्योंकि मुझे पता है आपके पास बहुत सारी बुक्स हैं, हर बुक्स में किसी में विल्सन दिया हुआ है, किसी में रोजेन दिया हुआ है, किसी में थ्योरी के अंदर दोनों नाम दिए हुए हैं, कोई कहता है विल्सन ने जनक है जैव विविधता के, कोई कहता है रोजेन है। तो ऐसे क्वेश्चन से तो भगवान दूर ही रखा करे तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि देखो हम किसी से लड़ाई नहीं लड़, लड़ सकते। आपने एग्जाम दिया, बोर्ड ने एक आंसर पहले से डिक्लेयर कर रखा है, बोर्ड उसी को मानेगा। आप उससे जाके ये लड़ाई नहीं लड़ सकते कि नहीं गूगल पे ऐसे दिया है, हमारे ऑथेंटिक बुक में ऐसे दिया है, वैसे दिया है। तो भगवान से दुआ करो ऐसे क्वेश्चन कभी ना आए, ठीक है। और आए तो ऑब्जेक्टिव आए और उसमें एक ही कोई ऑप्शन हो तो हमारा काम थोड़ा सा इजी हो जाए, ठीक है, ये सोचा करो। बाकी ये अभी तक सही आंसर है। आगे चल रहे हैं अपन। उसके बाद है देखो जो आया है जैव विविधता की परिभाषा के बारे में, वो तो आपने देखा ही। दूसरी स्लाइड पे फिर देखो एमपी 2019, यूपी 2022-23, अभी रिसेंटली दो सालों से लगातार क्वेश्चन आ रहा है। बिहार 19 और 20, ये भी लगातार दो सालों में आया था। अब इस क्वेश्चन की पॉपुलैरिटी इतनी क्यों है? क्योंकि इसमें घमासान बहुत है। यहाँ पे मैंने हेडिंग लिखी हुई है जैव विविधता के जैविक संगठन के स्तर।
ये जो मैं ऑब्लिक ऑब्लिक लगा रही हूँ, ये अपने नोट्स में भी लगा लेना ऑब्लिक ऑब्लिक, ये लगाने का काम कर लिया करो। जैव विविधता के घटक पूछ ले, जैव विविधता के प्रकार पूछ ले, या जैव विविधता के जैविक घटक, जैविक स्तर, जैविक प्रकार, कुछ भी पूछ ले, आपका आंसर यही होगा जो अपन लिख रहे हैं। ठीक है, ये सब एक ही माया है। और यहाँ पे जो मैंने प्रीवियस ईयर लगाए हैं वो सब ऐसे ही आए हुए हैं। कहीं लिखा है जैव विविधता के स्तर बता दो, कहीं लिखा है जैव विविधता के घटक बता दो, कहीं लिखा है जैव विविधता के प्रकार बता दो। ठीक है, ये सब यही है। जैव विविधता के घटक, प्रकार, विभिन्नताएं, स्तर, चरण, ये सब एक ही है। ठीक है, तो यहाँ पे पहला वाला है जो इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंस तो आपको क्वेश्चन से ही समझ में आ रही होगी। पहला है आनुवांशिक विविधता, कि भाई जैव विविधता होती तो है, लेकिन जैव विविधता कितने प्रकार की होती है। तो अपने पास जैव विविधता के तीन बेसिक प्रकार हैं या जैव विविधता के तीन घटक है। पहला है आनुवांशिक स्तर पर। अब यहाँ विविधता को आप स्तर भी लिख सकते हो, नाम से पता चल रहा है जेनेटिक डाइवर्सिटी। जब अपने पास जो जीव हैं उनके जीन में, उनके जीनीय लेवल पे या जेनेटिक लेवल पे अगर एलील, जिसको अपन कहते हैं जीन को प्रदर्शित करने वाले एलील, तो एलील स्तर पे जब विभिन्नताएं होती हैं, या सिंपली आप कह दो कि जीन में जब वैरायटी होती है, जेनेटिक वैरायटी होती है, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, आनुवांशिक विविधता कहते हैं। ठीक है, ऐसी समष्टियां जिसमें उच्च स्तर की आनुवांशिक विविधताएं पाई जाती है। उदाहरण क्या है इसके? उदाहरण है आपके पास वैरायटी ऑफ राइस मिलते हैं, बासमती राइस और दुबार राइस और फलाना राइस और ढिकाना राइस, है ना। अपन ने इस चैप्टर के अंदर पढ़ा है कि हमारे पास पचास हजार, ये क्वेश्चन है भाई, पचास हजार चावल की वैरायटी है। तो ये जो है ये आनुवांशिक स्तर पर वैरायटी मिलती है। और हजार जो है अपने पास आम की वैरायटी है। ये ऑब्जेक्टिव आ चुका है, एमसीक्यू आ चुका है, बिहार वाले बच्चे, यूपी वाले बच्चे सुन ले। इसी से एक क्वेश्चन बनता है ऑब्जेक्टिव वाला, जो मैंने आपको एमसीक्यू में भी करवाया है, मतलब जो इस चैप्टर के एमसीक्यू डाले हुए हैं और क्लास में भी करवाया है, कि आपको क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि निम्न में से अत्यधिक आनुवंशिक विभिन्नताएं किसमें पाई जाती है। तो पहला आपका आंसर रहेगा चावल, क्योंकि उसमें पचास हजार मिलती है। उसके बाद आपका आंसर रहेगा हजार वाला जो मैंगो है। अगर मैंगो और चावल दोनों है तो चावल को टिक करना है। ठीक है, चावल में पचास हजार वैरायटी हमको मिलती है जेनेटिक स्तर की, आनुवंशिक स्तर पर। ठीक है, ये अपन को मिलती है। ये क्या है, एक राउल्फिया सर्पेंटाइना, आपने सुना हो कभी, एक वैरायटी होती है जिसको सर्पदंश के लिए यूज करते हैं, है ना, सांप काट जाता है तो यूज करते हैं। उसी की एक अपने पास वैरायटी है जो हिमालय के पहाड़ों पर मिलती है। ये देखो चावल के फोटो दे रखे हैं, ये चावल की वैरायटी बहुत कम है यहाँ पे, पचास हजार है। मैंने कुछ ही फोटोज यहाँ पे लिए हैं ताकि आपको पता चले कि कितनी वैरायटी के चावल अपन को यहाँ पे दिखते हैं। ठीक है, यहाँ पे जो है हिमालय पहाड़ों पर एक राउल्फिया वोमिटोरिया, जैसे सर्पेंटाइना है वैसे एक स्पीशीज है वोमिटोरिया। अब हिमालय के पहाड़ पे जैसे जैसे हम ऊंचाई पे जाते हैं वैसे वैसे राउल्फिया वोमिटोरिया की अलग अलग वैरायटी मिलती है अपन को जेनेटिक फॉर्म में। है सब एक जैसी दिख रही है, सब कुछ एक जैसा है, लेकिन जब इनका, इनसे एक केमिकल निकलता है, इनको निचोड़ के इनसे एक रासायनिक पदार्थ निकाला जाता है जिसको बोलते हैं रेसरपीन। ये भी याद रखना है आपको, रेसरपीन निकाला जाता है। और जैसे जैसे हम अलग अलग हाइट पे जाके अलग अलग राउल्फिया से रेसरपीन निकालते हैं तो सब में रेसरपीन की मात्रा में फर्क होता है और सबका असर भी अलग अलग होता है। मतलब इनकी सांद्रता में फर्क है, सांद्रता और क्षमता में फर्क है। जैसे आप हिमालय की पहाड़ी पे नीचे नीचे अगर ये पौधा लोगे और इसका रेसरपीन निकालोगे तो उसकी मात्रा अलग है, उसकी कंसंट्रेशन अलग मिलेगी आपको। थोड़ा हाइट पे जाके निकालोगे तो कंसंट्रेशन अलग मिलेगी, और थोड़ा हाइट पे निकालोगे तो कंसंट्रेशन अलग मिलेगी। सब के सब एक ही जाती है, राउल्फिया वोमिटोरिया, लेकिन इनके जीन्स में थोड़ा थोड़ा चेंज होने की वजह से ये जेनेटिक वेरिएशन हमको इसमें देखने को मिलता है। तो ये एग्जाम्पल भी आप इसमें लिख सकते हैं। बाकी दो मैंने आपको बता दिए और मैंने कहा है कि ये एमसीक्यू आ चुका है, बिहार में आ चुका है, यूपी में भी आ चुका है, बाकी बोर्ड में भी आ चुका है, अलग-अलग तरीकों से। तो सबसे ज्यादा हमें धान मतलब चावल की वैरायटी मिलती है और फिर आम है अपना, जिसमें अपन को सबसे ज्यादा जेनेटिक वेरिएशन मिलता है। इसके बाद नेक्स्ट है दूसरा प्रकार या दूसरा स्तर, जिसको अपन बोलेंगे प्रजातीय। इसी को जातीय भी बोल सकते हो, ठीक है, स्पीशीज। अगर दुनिया में घूमोगे तो कितनी सारी स्पीशीज मिल जाएगी आपको, ये फोटो देख के पता चल रहा होगा। जाति में कितनी विभिन्नता है, तो भाई दुनिया भर में अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग जातियों में अपन को पारितंत्र में अलग-अलग प्रकार की क्या मिलती है, प्रजातियां मिलती हैं, स्पीशीज मिलती है। तो ये भी क्या है, एक जैव विविधता का स्तर है या जैव विविधता का प्रकार है। जैसा एक उदाहरण अपन को दे रखा है कि जो पश्चिमी, पश्चिमी घाट है, वहां पे अगर अपन एक उभयचर एम्फीबियन, एम्फीबियन की अगर स्पीशीज देखें तो उसके कंपैरिजन में पूर्वी घाट जो है वहां पे अपन को इसकी ज्यादा वैरायटी मिलेगी एम्फीबियंस की, उभयचरों की। तो संख्या में और प्रकार में अपन को अलग-अलग प्रकार की स्पीशीज क्या देखने को मिलती है इस पूरे पारितंत्र में या एनवायरनमेंट में देखने को मिलती है, ठीक है। थर्ड वाला अपना क्या है, थर्ड वाला अपना सिंपल सा है, वो है पारिस्थितिकी विविधता, इकोलॉजिकल। पारिस्थितिकी अपन पढ़ चुके हैं पारितंत्र में, ठीक है। पारिस्थितिकी विविधता क्या है कि इस हर जगह जब पर्यावरण बदलता है, मौसम बदलता है, वहां का जलवायु बदलती है, तो जलवायु, भौगोलिक वातावरण आदि के अनुसार अलग-अलग जीव पाए जाते हैं। जैसे ठंडे इलाकों में अपने प्रकार के जीव हैं, क्योंकि वहां का एनवायरनमेंट अलग है, उनके हिसाब से अनुकूल होने वहां पे अलग जीव मिलेंगे। रेगिस्तान में चले जाओगे वहां पे अलग जीव मिलेंगे, और कहीं चले जाओगे घास मरुस्थलों में चले जाओगे, घास मैदान में, वहां पे अलग प्रकार के आपको जीव मिलेंगे। तो इकोलॉजी के आधार पर भी अपन को अलग-अलग क्या मिलती है, विभिन्नताएं मिलती है। लैंडस्केप का मतलब वही भौगोलिक एरिया, ठीक है, धरातल, उसको अपन लैंडस्केप कहते हैं। भूदृश्य का मतलब भी वही है। तो भूदृश्य में जैसे घास के मैदान हो गए, वहां पे अलग चीज मिलेगी। नदी या वन में, भाई नदी की पारिस्थितिकी देखोगे तो अलग तरह की है, वहां पे अलग वैरायटी है, मछलियों की, पौधों की, सबकी। वन में अलग वैरायटी है। तो यहाँ पे पारिस्थितिकी विभिन्नता के हिसाब से भी हमको अलग-अलग वैरायटी मिलती है। जैसे अगर अपन बात करें भारत में मरुस्थल, वर्षावन, मैंग्रोव, कोरल, ये सब क्या है, अलग-अलग प्रकार की अपन को यहाँ पे क्या मिलती है, विभिन्नताएं देखने को मिलती है। ये अपन ने चैप्टर नंबर 13 में भी पढ़ा था, हमारे पारिस्थितिकी क्षेत्र हैं ये अलग-अलग। ऐसे अल्पाइन मीडो, अल्पाइन मीडो क्या होते हैं, फोटोग्राफ देख रहे हो आप यहाँ पे, ये अल्पाइन मीडो है, पहाड़ों पर उगने वाले पेड़ पौधे। तो इसमें ज्यादातर आपको शंकुधारी पौधे दिखते हैं, ऐसे लंबे लंबे दिख रहे होंगे आपको फोटोग्राफ में, और कुछ घास प्रकार के भी मिलते हैं, तो इनको अपन बोलते हैं अल्पाइन मीडो। अल्पाइन मीडो भारत में भी मिलते हैं, ठीक है। और भारत में जैसे रॉकी पर्वत है, नाम है भाई इसका रॉकी पर्वत, ये उससे रॉकी और रानी वाले से इंस्पायर नहीं है, है ना, रणवीर रंधावा, रॉकी रंधावा से इंस्पायर नहीं है ये। जो रॉकी है पर्वत है उस पे अल्पाइन मीडो प्रकार के अपन को क्या मिलते हैं, पौधे मिलते हैं। जैसे स्कैंडिनेविया देश में नब्बे से, नॉर्वे से बहुत अधिक वैरायटी वहां पे मिलती है। तो पहाड़ों पे भी आपको वैरायटी मिलेगी। हर जगह का पहाड़ जरूरी नहीं है कि यहाँ का पहाड़ और किसी दूसरी जगह के पहाड़ पे आपको सेम वैरायटी मिले, दोनों पहाड़ है लेकिन वैरायटी अलग है। जैसे कि इन दोनों में है, रॉकी में अलग प्रकार के आपको अल्पाइन मिलेंगे, और कहीं चले जाएगा अल्फास में चले जाओगे तो और प्रकार के मिलेंगे। तो यहाँ पे भी अपन को क्या मिलती है, वैरायटी। तो अभी दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट आ चुके हैं, बार बार पूछे जा रहे हैं, इसीलिए इनको ध्यान दे। आपने देख लिया होगा कितने कौन से कब आए हुए हैं। अब अपन बात करते हैं, अब थोड़ा सा थ्योरी स्टार्ट हो गई है, तो थ्योरी में फटाफट से इसको निकाल लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहीं पे है, ये क्वेश्चन आ चुका है, पीवाईक्यू है एक नंबर वाले क्वेश्चन में। आईयूसीएन का नाम क्या है, एमसीक्यू में भी आ चुका है, दोनों में आ चुका है। आईयूसीएन का फुल फॉर्म क्या है, तो आईयूसीएन का फुल फॉर्म आपको ध्यान रखना है, International Union for Conservation of Nature Natural and Natural Resources, ठीक है, ये फुल फॉर्म है इसकी, International Union for Conservation of Nature and Natural Resources. ये आपको इसकी फुल फॉर्म ध्यान रखनी है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है एक नंबर वाले में।
उन्होंने एक रिपोर्ट दी है, उसके अनुसार हमारे यहाँ पे अगर जंतुओं की प्रजातियाँ देखें तो 1.5 बिलियन है 1.7 मिलियन के आसपास हो सकती है। और इसके बारे में अभी तक पूर्ण पता नहीं है। वैज्ञानिकों का कहना है कि हमको जो जातियाँ पता है, हमको जो जातियाँ पता है वो तो अभी आधी अधूरी है। हमको 1.5 पता है, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि 1.7 तक भी हो सकती है और उससे ज़्यादा भी हो सकती है। ये कुछ आंकड़े हैं, ये आंकड़े आपको कब काम आएँगे? जब आपको चेपने वाला पड़ेगा। चेपना समझते हो कि कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया जहाँ पे आपको बस पेज भरना है इस टॉपिक से रिलेटेड या वैरायटी से रिलेटेड, ऐसा कोई क्वेश्चन अभी आएगा, एक क्वेश्चन मैं आपको बताऊँगी, ठीक है, कि कहाँ पे आया हुआ है, तो वहाँ पे आपका ये दिमाग काम में आएगा। देखो ये आंकड़े किसी को याद नहीं रहते, मुझे भी नहीं रहते, थोड़ा बहुत अंदाजा होना चाहिए कि 1.5, 1.6 ऐसा कुछ था, है ना। बाकी थोड़ा बहुत गप्पे ठोकना बनता है यहाँ पे इन वेराइटीज पे, किसी को याद नहीं रहते हैं ये आंकड़े, ठीक है। कोई बुक लेके बैठा हो सामने बात अलग है, बाकी किसी को याद नहीं रहते। अनेक जीव समूहों के ऐसी सूचियाँ जहाँ पे शीतोष्ण देशों के लिए अधिक पूर्ण है, जबकि उष्ण कटिबंधीय देशों के लिए ऐसी सूचियों पर अभी उतना काम नहीं हुआ है। शीतोष्ण क्षेत्र जो है उस पर तो अपन ने काफी रिसर्च कर ली है और अधिकतर जातियों के बारे में अपन को पता चल गया है ठंडे इलाकों में, लेकिन जो उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र है जहाँ पे भाई गर्मी सर्दी बारिश तीनों मौसम बदलते रहते हैं, जिसको ट्रॉपिकल रीजन कहते हैं अपन, तो वहाँ पे अभी काम बाकी है। वहाँ पे पूरी जातियाँ अपन सर्च नहीं कर पाए क्योंकि यहाँ पे जातियों की वैरायटी ज्यादा है, उधर कम है। ठंडे इलाकों में ध्रुवों पर कहाँ कुछ ज्यादा वैरायटी आपको मिलेगी, तो उनकी गणना तो फिर भी ठीक ठाक सी है। उष्ण कटिबंधीय वालों की अपनी थोड़ी सी कैलकुलेशन अभी पूरी नहीं हुई है। नेक्स्ट जो अपना है वो कह रहा है कि कुल चरम आकलन 20 से 25 मिलियन बताते हैं। कुछ कहते हैं कि भाई 20 से 25 मिलियन तक हो सकते हैं। रॉबर्ट मे, ये भाई पूछ सकते हैं आपको, हाईलाइट कर दिया मैंने इसको। रॉबर्ट मे के अनुसार पृथ्वी पर कुल 7 मिलियन या 70 लाख प्रजातियाँ, ये क्वेश्चन है। जहाँ जहाँ क्वेश्चन आया हुआ है मैं बता, बताती रहूँगी आपको कि रॉबर्ट मे ने कितनी जातियों का आकलन किया हुआ है। तो रॉबर्ट मे ने कहा है कि इस धरती पर, दोनों याद रखना है आपको, 7 मिलियन भी और लाख में भी। हो सकता है ऑप्शनल में क्वेश्चन आया और वहाँ पे मिलियन की जगह 70 लाख दे रखा हो, तो दोनों में आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कि रॉबर्ट मे के अनुसार इस पृथ्वी पर कितनी जातियाँ हैं? 7 मिलियन, 70 लाख जातियाँ हैं, ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। और इसके आंकड़े कुछ निम्नलिखित हैं। सबसे पहला अपन पढ़ने वाले हैं कि इसके अकॉर्डिंगली, ये भी थोड़ा सा याद रखना है, जहाँ याद रखने की चीजें मैं आपको बोलती जा रही हूँ, 70% जो है अपने जंतु जाति है, जबकि पादप जातियाँ कितनी है? 22, ये भी याद रखना है, ठीक है। इनमें कौन-कौन आ जाएगा? जो हमारे प्लांट है, शैवाल, ब्रायोफाइटा, जिम्नोस्पर्म जिसको अपन अनावृत बीजी कहते हैं, एंजियोस्पर्म जो अपने आवृत बीजी है, उसके बाद कीट, कीटों का सबसे बड़ा समूह है। कीटों में सबसे बड़ा समूह कौन सा है? ये भी क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन है, ये कहीं ना कहीं क्वेश्चन आए हुए हैं किसी ना किसी बोर्ड में, एमसीक्यू में मान लो, फिलिंग द ब्लैंक्स में मान लो, जैसे भी मान लो, ठीक है। तो यहाँ पे हम कह रहे हैं कि सबसे बड़ा अपना जो समूह है जानवरों में, जंतुओं में, वो कौन है? कीट है। और कीट में भी आपको पता है कौन से संघ में आता है? ऑर्थोपोडा। ये भी आ चुका है, जरूरी नहीं है आपको ऑप्शन में कीट लिखा हुआ मिले, आपको ऑप्शन में ऑर्थोपोडा भी लिखा हुआ मिल सकता है, क्योंकि आपको इलेवेंथ में बताया गया है ये चीज कि ऑर्थोपोडा सबसे बड़ा संघ है। ये तो संघ हो गया। अगर आपको वर्ग पूछ ले, ये पूछ सकते हैं आपको, क्योंकि आपको इलेवेंथ में ये बातें बताई गई है। अगर सबसे बड़ा वर्ग पूछ ले ऑर्थोपोडा का, तो वो इंसेक्टा है, इसी में आते हैं कीट, इंसेक्ट से ही बना हुआ है इंसेक्टा। अब देखो यहाँ पे आपको कंफ्यूजन हो रखा है। अभी तक हमने जो वैरायटी की बात की है, यहाँ पे भाई एमसीक्यू के हिसाब से बता रही हूं, अगर आनुवांशिक विभिन्नता पूछे आपसे, सबसे ज्यादा आनुवांशिक विभिन्नता किसमें है, तो आप बोलोगे धान या चावल में। उसके बाद आपका नाम आएगा आम पे, ठीक है। लेकिन मान लो क्वेश्चन ऐसा आता है कि सबसे ज्यादा जैव विविधता किसमें पाई जाती है, और अगर उसमें चावल है तो चावल आंसर तब भी रहेगा, चावल नहीं है आम है तो आम आंसर तब भी रहेगा। लेकिन आपको पूछ ले कि जंतुओं में सबसे ज्यादा वैरायटी किसमें है, ये तो गई प्लांट की कैटेगरी में आ गए, ठीक है। जंतुओं में सबसे ज्यादा वैरायटी किसमें है, तो कीट में। फिर उसके साथ आपको शायद अगर जंतु बोलेगा तो ऑब्वियस सी बात है ये दोनों तो टिक नहीं करोगे, ऑप्शन में है तो भी, है ना। और अगर ऐसे भी पूछ लिया कि सबसे ज्यादा निम्न में से सबसे ज्यादा वैरायटी किसमें है, ना पादप बोला ना जंतु बोला, ठीक है, और ऑप्शन दे दिए, तो फिर भी आपको धान टिक करना है। बात समझ में आई? वैसे ये अनुवांशिक विभिन्नता है, जो भी क्वेश्चन आया है उसमें हमेशा क्लैरिफाई किया गया है चीजों को, कभी आनुवंशिक बोला गया है, कभी जंतु में बोला गया है, कभी पादप में बोला गया है, ऐसे करके बोला गया है, ठीक है। अभी एक और आ रहा है, कवक की भी बारी आएगी। कीटों के पृथ्वी पर सरलतम जीव होने के अनेक कारण है, इसको भी पूछते हैं कभी-कभी एक एक दो दो नंबर में कि भाई कीट इस दुनिया में सबसे बड़ा संघ है क्यों, ऐसा क्या मिल रहा है उनमें जो वो इतने फेमस हैं, जो इतने दिनों तक रह पाते हैं। तो उसके अपने पास कुछ कारण है, उसको पढ़ते हैं। ये एक ग्राफ है, हालांकि इसमें कुछ गड़बड़ है, मैं आपको बता दूंगी अभी क्या है भाई। अकशेरुकी, नॉन वर्टिब्रेट, जिनमें वर्टिब्रल कॉलम नहीं होती है, उनकी अगर बात करें तो देखो कीट आ रहे हैं सबसे ज्यादा, तो ये भी आपको याद रखना है। नॉन वर्टिब्रेट में सबसे बड़ा कौन है? कीट।
नॉन वर्टिब्रेट है वो, ठीक है। उसके बाद वर्टिब्रेट की अगर अपन बात करें तो मत्स्य संघ है सबसे बड़ा, इससे भी क्वेश्चन बना के पूछ सकते हैं, हो सकता है आपको ये दे दें गुमशुदा की तलाश में और बोल दे ये कौन सा संघ है कशेरुकों का, ठीक है। सबसे बड़ी मछलियां हैं, उसके बाद बाकी आते हैं। अब यहाँ पे गड़बड़ ये है कि यहाँ पे कवक बोला है सबसे ज्यादा, ठीक है, है कवक, कवक सबसे बड़ा संघ है, तो अभी अपने पास कीट भी हो गए, कवक भी हो गए, लेकिन इसमें पादप बोल के गलती करी हुई है, क्योंकि अपन पढ़ते हैं इलेवन से पढ़ के आए हैं कि कवक तो पादप में आते ही नहीं है, कवक का तो अलग ही ग्रुप है, प्लांट्स कैटेगरी में आते ही नहीं है, प्लांट अलग है, फंजाई अलग है, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में फंजाई को अलग नाम दे रखा है, तो उस चक्कर में थोड़ा सा गड़बड़ है। लेकिन एक बार ये भी ऑप्शन आया था, उसमें चावल भी आंसर ऑप्शन नहीं था, उसमें कीट भी ऑप्शन नहीं था, उसमें आम भी ऑप्शन नहीं था, उसमें कवक ऑप्शन था, तो फिर कवक आंसर अपन को सही करना था। वो ऑप्शन इसी अकॉर्डिंगली आएंगे आपके पास, ठीक है। ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, कहीं ना कहीं आए हुए, नीट में भी आए हुए हैं कुछ तो, ठीक है। अब है जलीय स्थलीय, हाँ जो आर्थ्रोपोडा है, कीट है, उनमें ऐसी क्या बात है, कीट की क्या विशेषताएं हैं जिसके कारण वो इस धरती पे राज कर रहे हैं, सबसे ज्यादा वैरायटी दे पा रहे हैं। तो सबसे पहला कि ये हमको जल में भी मिलते हैं और स्थल में भी मिलते हैं। अब आप बोलोगे जलों में कौन से कीट मिलते हैं? झींगा मछली जल में रहती है, ऑर्थोपोडा संघ का प्राणी है। इनका जो बाहरी कंकाल होता है वो काइटिन का बना होता है और जल रोधी होता है, पानी रोधी होता है, ठीक है, और स्थल पे भी ये रह पाते हैं। इसके बाद इनके पास संधि युक्त उपांग होते हैं, जॉइंटेड जो इनके अपेंडेजेस हैं वो जॉइंटेड है, पंख होते हैं उड़ने के लिए, विभिन्न प्रकार के पर्यावासों में रहते थे, सब प्रकार के, सभी जगह पे कीट मिलेंगे आपको। बारिश के दिनों में देखो जंजाल सा मचा होता है कीटों का, पता ही नहीं चलता कितने कीट है। कई बच्चे मुझे फोटोग्राफ भेजते हैं, मैम ये कौन सा कीट है, मैं कहा मुझे माफ कर दो, दुनिया मतलब वर्ल्ड का सबसे बड़ा संघ है, कितने कीटों के नाम मैं याद करूंगी, मेरे लिए भी एक लिमिट है। कीटों के पृथ्वी पर सफलता जीव होने के अनेक कारण हैं, ठीक है। ये कुछ कारण है, और भी आप लिख सकते हो कि इनमें जो है लार्वा अवस्था पाई जाती है, अपन ने पढ़े हुए हैं थोड़ा सा लोअर क्लासेस में, तो अपन वहां पे भी जो है इसको देख सकते हैं, ठीक है। बाकी अपन को और भी कुछ वैरायटी मिलती है, जैसे कवक है सबसे ज्यादा अपन को मिल रहे हैं, उभयचर सरीसृप है, उनकी कुल संख्या से भी अधिक होते हैं कवक जो है वो। नेक्स्ट है अपना कि आकलन में प्रोकैरियोटिक जीवों की संख्या नहीं दी गई है, हमने कभी भी बैक्टीरिया की संख्या नहीं नापी है। ये इसको बना के दे सकते हैं एमसीक्यू में, निम्न में से गलत कथन है या निम्न में से सत्य कथन है, ऐसा कुछ बना के। प्रोकैरियोटिक की अभी तक कोई गणना नहीं की है अपन ने कि बैक्टीरिया कितने हैं, वायरस कितने हैं, नहीं पता हमको, हमने कोई कैलकुलेशन अभी तक उनकी नहीं की है। दूसरी ओर सूक्ष्म प्रजातियां जैसे प्रयोगशाला परिस्थिति में संवर्धित नहीं की जा सकती। अच्छा, प्रोकैरियोट पे गणना क्यों नहीं कर पा रहे हैं अपन?
क्योंकि बहुत सारी ऐसी बैक्टीरियल स्पीशीज है, बहुत सारे ऐसे सूक्ष्म जीव है जिनको अपन प्रयोगशाला में उगा नहीं सकते या संवर्धित नहीं कर सकते, तो अपन को पता नहीं चलता है उनकी लाइफ साइकिल के बारे में या जीवन चक्र के बारे में या उनकी सारी चीजों के बारे में, ठीक है। भारत की जैव विविधता, अब भारत में कौन-कौन सी जैव विविधता पाई जाती है, कितनी जैव विविधता पाई जाती है, इस पे एक आने वाला है क्वेश्चन, नहीं आया कभी, पर जैसे मैंने कहा कि जब ठोकने की बारी आएगी तो यही काम आएगा, ठीक है। चलो क्या है भाई, भारत का क्षेत्रफल अपन को पता है 2.4 है, ठीक है। कुल स्थानीय क्षेत्र का भारत का जो क्षेत्रफल है 2.4 है। और अगर जैव विविधता की बात करें तो हमारी साझेदारी 8.1 है, इस पे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। विश्व के 12 महा, ये भी आ सकता है कि अपने कितना मेगा डाइवर्सिटी है, ठीक है, 12 मेगा डाइवर्सिटी, मेगा डाइवर्सिटी है, जिसको अपन महाजैव विविधता भी कहते हैं। किसके अंदर? भारत विश्व के 12 महाजैव विविधता में से एक है। 12 टॉप जहां पे जैव विविधता पाई जाती है, लिस्ट बनाई हुई है, उसमें टॉप 12 के अंदर इंडिया का नंबर आता है, ये कहना चाह रहा है, ठीक है। पौधों की लगभग पैंतालीस हजार जातियां पाई जाती हैं और लगभग जंतुओं की जो है इससे भी ज्यादा दुगनी जातियां अपने पास है। ये वाला आंकड़ा अपन पहले भी दे रखे हैं कि प्लांट में 22 है और जंतुओं में 70 है, ये आंकड़ा याद रखना है, ठीक है। 22% प्लांट है और सेवेंटी सेवन पर, अ, सेवेंटी, अ, परसेंट जो है वो जंतु है। जोड़ने पे पता चला कि भारत में, ये आप आंकड़ा देख लेना, मेरी मैथ्स थोड़ी सी वीक है, और इतनी से भी अधिक जंतु प्रजातियों को खोजा जाना बाकी है, बाकी है भाई, इतना तो अभी अभी हमने डिस्कवर ही नहीं किया। हम्म, अब बात कर रहे हैं अपन जैव विविधता के प्रतिरूप। इस पे क्वेश्चन ऐसे आते हैं, छोटे मोटे क्वेश्चन, बड़ा भी आ सकता है, मना नहीं कर रही, लेकिन दिखा नहीं मुझे, लेकिन आ सकता है। जैव विविधता के प्रतिरूप हो सकता है 2019 से पहले कभी आया हो, लेकिन बाकी छोटे छोटे क्वेश्चंस आए हुए हैं, या तो एमसीक्यू में या एक नंबर में। तो जैव विविधता के प्रतिरूप क्या है, पैटर्न क्या है जैव विविधता के, कि भाई ये जो Biodiversity है वो कैसे मिल रही है अपन को। एक पैटर्न होता है ना किसी चीज को करने का, एक फ्लो होता है कि अपन सिलेबस पढ़ेंगे तो ऐसे पढ़ेंगे, ऐसे Biodiversity कैसे मिलती है। तो सबसे पहले अपन देखने वाले हैं अक्षांशीय प्रवणता पे, ठीक है। अक्षांशीय प्रवणता में संपूर्ण विश्व में समान न होकर असमान वितरण होता है। अब ये होता क्या है, इसको एक डायग्राम से समझा देती हूं मैं। देखो, अपनी पृथ्वी है, गोल नहीं दिख रही है लेकिन है पृथ्वी, ठीक है। इसमें ये ईस्ट है, ये ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, और थोड़ा थोड़ा अपन सोशल पढ़े हुए हैं, सोशल में अपन बोलते हैं यहाँ पे जो एक मध्य में से रेखा जाती है जीरो डिग्री पे, उसको अपन कहते हैं भूमध्य रेखा, फिर साढ़े तेईस डिग्री उत्तर की ओर जो होती है वो होती है अपनी कर्क रेखा, है ना, मकर संक्रांति आने वाली है अभी, याद कर रही हूं मैं। और ये जो अपनी है साढ़े तेईस डिग्री नीचे जो होती है उसको अपन बोलते हैं मकर रेखा। अब ये कहना है इस वाले पैटर्न का कि भूमध्य रेखा पे सबसे ज्यादा Biodiversity मिलेगी। मतलब ये वाला जो एरिया है अपना, जिसको मैं ग्रीन कर रही हूं, इस वाले एरिया पे अपन को बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी मिलती है। उसका रीजन है यहाँ पे सूर्य की किरणें भी अच्छे से आती है वगैरह वगैरह, ठीक है। जैसे जैसे अपन भूमध्य रेखा से ऊपर या भूमध्य रेखा से नीचे जाएंगे, Biodiversity में कमी आती जाएगी। और ये आपको दिख भी रहा है, देखो यहाँ पे कौन होते हैं, यहाँ पे ध्रुव होते हैं, पोल, और पोल पे आपको पता है बर्फ जमती रहती है, बर्फीले हैं सारे पोल, ये भी बर्फीला है। यहाँ पे आपको Biodiversity कम मिलेगी, जानवर बहुत मुश्किल से दो चार दो चार वैरायटी आपको जो है देखने को मिलती है। तो जैसे जैसे आप भूमध्य रेखा से ऊपर की ओर जाएंगे या नीचे की ओर जाएंगे, Biodiversity में कमी होती जाती है, ठीक है। तो जैसे जैसे भूमध्य रेखा से आप दूर जाएंगे या ध्रुवों की ओर जाएंगे, ठीक है, Biodiversity आपको क्या मिलेगी, कम मिलेगी। साढ़े तेईस डिग्री उत्तर, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में जातियों में है जो आपको क्या है, अधिक मात्रा मिलेगी। कुछ ही ऐसे अपवाद हैं, कुछ है अपवाद जहां पे आपको वैरायटी मिल जाएगी, लेकिन ज्यादातर में अपन को क्या होगी, कमी ही आती जाएगी जैसे जैसे अपन ऊपर जाएंगे। जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल दे रखा है कि कोलंबिया जो है, कोलंबिया में अपन को 1400 पक्षी मिलते हैं, ठीक है, जबकि न्यूयॉर्क, ये कहाँ पे है, कोलंबिया भूमध्य रेखा पे, इक्वेटर पे है, भूमध्य रेखा मतलब इक्वेटर पे, तो बीच में है ये, तो यहाँ पे अपन को 1400 स्पीशीज मिल रही है। लेकिन जब अपन 41 डिग्री उत्तर में जाते हैं, तो अगर अपन यहाँ से ऊपर गए 41 डिग्री, आपको पता है डिग्री में ही नापते हैं अक्षांशों को, थोड़ी थोड़ी सोशल आपने पढ़ी है, डिग्री में नापते हैं, तो अगर 47 डिग्री, अ, 41 डिग्री अगर ऊपर चले जाए तो वहां पे पक्षियों की वैरायटी 105 हो जाती है। और ऐसे ही अगर अपन ग्रीनलैंड में चले जाएं, 71 और ऊपर चले जाएं, ध्रुवों की तरफ चले जाएं, तो आपको पक्षियों की वैरायटी और कम हो जाती है, 56 ही हो जाती है। ये इसका क्या है, एक एग्जाम्पल है, ठीक है। भारत में जिसका अधिकतर भूभाग उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है, 1200 से अधिक पक्षी जातियां मिलती है भूमध्य रेखा के आसपास, या जिसको अपन कहते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में। दक्षिणी अमेरिका के अमेज़न उष्णकटिबंधीय वर्षावनों की जैव विविधता में सबसे अधिक है। क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा वैरायटी इस पूरे पर्यावरण में कहाँ पे है पृथ्वी पे? तो वो मिलती है दक्षिणी अमेरिका, दोनों याद रखना है। दक्षिणी अमेरिका के जो अमेज़न जंगल है, अमेज़न वो आप वो नहीं कह रही, शॉपिंग मार्ट नहीं कह रही हूँ, अमेजन है वैसे तो ये, लेकिन इंग्लिश में उसको अमेज़न भी कहते हैं। तो अमेज़न के जो वर्षावन है, अमेज़न में भी वर्षावन, उष्णकटिबंधीय वर्षावन, वहाँ पे सबसे ज़्यादा पृथ्वी पे क्या मिलती है? जैव विविधता मिलती है। क्या है यहाँ की जैव विविधता? देखो जरा, चालीस हज़ार से जातियाँ तो भाई प्लांट की है सिर्फ़। ये पूछ सकते हैं कि अमेज़न को जैव विविधताओं का भंडार क्यों कह रहे हैं, क्या है ऐसा? तो थोड़ा थोड़ा आंकड़े आपको थोड़े से क्लियर होने चाहिए यहाँ पे। तीन हज़ार मछलियाँ, तेरह सौ पक्षी, चार हज़ार चार सौ सत्ताईस, चार सौ सत्ताईस उभयचर, तीन सौ अठहत्तर सरीसृप और एक लाख पच्चीस हज़ार के आसपास अकशेरुकी यानी कि नॉन वर्टिब्रेट हमको यहाँ पे मिलते हैं। तो वैरायटी तो है भाई, इतनी वैरायटी और कहीं नहीं है। और एक और चीज जो नीचे आएगी, इनको क्या बोलते हैं? पृथ्वी के फेफड़े भी बोलते हैं। अमेज़न को क्या बोलते हैं? पृथ्वी के फेफड़े। इस पे भी एक सवाल है, अभी नीचे आएगा तब मैं इसको क्लियर करूँगी, नीचे आने वाले ही है वैसे भी। नेक्स्ट है जो छत्तीसगढ़ 2021 में पूछा हुआ सवाल है, और मुझे लगता है इसके आने के चांसेस फिर से हैं दूसरे बोर्ड में भी, ये एनसीईआरटी में भी है, इसलिए आने के चांसेस ज्यादा है। और एनसीईआरटी का आते हैं एमपी वाले थोड़े से कान खड़े कर लिया करो, क्योंकि एनसीईआरटी वाले क्वेश्चन एमपी में बहुत आते हैं, ठीक है। तो एमपी वाले भी सतर्क रहे, बाकी बोर्ड वाले भी। क्वेश्चन है कि उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में, बाकियों में भी ये क्वेश्चन आया है, लेकिन कुछ में एमसीक्यू में आ गया, कुछ में एक नंबर में आ गया। छत्तीसगढ़ में लॉन्ग में आया हुआ क्वेश्चन है ये, ठीक है। उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में सर्वोच्च स्तर की प्रजाति समृद्धता स्पष्टीकरण देने वाली तीन परिकल्पनाएँ। क्वेश्चन कैसे आएगा कि उष्ण कटिबंध में शीतोष्ण कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध की तुलना में, की तुलना में जैव विविधता अधिक क्यों है, अधिक क्यों है? ये क्वेश्चन भी आ सकता है, दोनों का आंसर सेम है। सबसे पहला कारण देखो, सिंपल सा लग रहा है, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र ऐसा क्षेत्र जहाँ पे सनलाइट आती है, मौसम, चारों मौसम देखने को मिलते हैं, ज्यादा उथल पथल नहीं होती प्रकृति के अंदर, ठीक है, मौसम जरूर बदलते हैं लेकिन उथल पथल नहीं होती। जबकि जो शीतोष्ण वाले होते हैं वहाँ पे बर्फीले तूफान, हिम नदियाँ, आधा एक बार अगर कोई बर्फ का तूफान आ गया तो वैसे ही बहुत सारी जातियाँ नष्ट हो जाती है, है ना, कुछ का तो साम्राज्य बिगड़ जाता है, तो ऐसा होता है। तो सबसे पहला रीजन अपन को देना है कि उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में बाधा रहित होना, यहाँ पे ज्यादा हर्डल्स नहीं होते, ज्यादा परेशानियाँ नहीं आती जीवों के सामने, ठीक है, नई जातियों की उत्पत्ति यानी कि स्पेशिएशन, जैसे कि उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में नई जातियां भी बनती है, शीतोष्ण में नहीं बन पाती है। स्पेशिएशन का मतलब नई जाति की उत्पत्ति, जो हिंदी में भी लिखा हुआ है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि शीतोष्ण क्षेत्रों में भूतकाल में अनेक हिमीकरण और ग्लेशिएशन, बर्फ के पहाड़ गिरना, उसको बोलते हैं ग्लेशिएशन या हिमीकरण, ठीक है, उसका सामना करना पड़ा। जबकि उष्ण कटिबंधियों में ऐसा कुछ अपन को बाधा रहित जो है, ऐसा कुछ अपन को देखने नहीं मिलता है। बाधा रहित हमेशा कैसा रहता है? विकास रहता है, जाति उद्भव आसान रहता है। अतः किसी प्रकार की बाधाओं और गड़बड़ियों से बचे रहने के कारण उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में विविधता अपन को ज्यादा देखने को मिलती है। पहला। दूसरा रीजन अपना है, दूसरा अपना रीजन है मौसमी बदलाव की न्यूनता। मौसम बदलते हैं, सर्दी आती है, गर्मी आती है, बारिश आती है, लेकिन वो तो अच्छा है ना, उससे वैरायटी मिलेगी अपन को। सर्दी में सर्दी वाली फसल आएगी, गर्मी में गर्मी वाली फसल आएगी, बारिश में बारिश वाली फसल आएगी, जीवों में वैरायटी आ जाएगी, तो जैव विविधता के लिए अच्छा है, है ना। लेकिन ऐसा नहीं कि भयानक कोई ऐसे तूफान चल रहे हैं, आते हैं लेकिन वैसे भी नहीं। जैसे कि अपन शीतोष्ण से कंपेयर करें तो मैंने कहा वहां पे बर्फीले तूफान चलते हैं, पहाड़ के पहाड़ गिर जाता है तो नीचे बहुत सारे जीव जातियां मर जाती है, तो ऐसा यहाँ पे नहीं होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि उष्ण कटिबंधीय पर्यावरण जो है वो शीतोष्ण के कंपैरिजन में थोड़ा सा स्थिर रहता है, परिवर्तन ज्यादा नहीं लाते, ऋतुओं की व्यापक परिवर्तन नहीं लाते। व्यापक मतलब बड़े बड़े परिवर्तन नहीं होते, जो रेगुलरली चार ऋतुएं आ रही है वो आ रही है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंगली मौसम जो है सही रहता है। ऐसा स्थिर पर्यावरण निकेत विशिष्ट, निकेत पढ़ा हुआ है आपने चैप्टर नंबर थर्टीन में, ऐसा विशेष क्षेत्र जहां पे कोई विशेष प्रकार की जाति पाई जाती है उसका कार्यात्मक योगदान रहता है, उसको निकेत कहते हैं, ठीक है। तो निकेत जो है वो यहाँ पे मिलता है और प्रजातीय विविधता भी बढ़ती जाती है। तीसरा और सबसे मेन रीजन है ऊर्जा का स्रोत सौर। भूमध्य रेखा और उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में सूर्य की किरणें आराम से मिलती है और सूरज आपको पता है जहां सूरज है वहां तो पनपना ही है। वहां पे अगर आप ध्रुवों पे या शीतोष्ण एरिया में बात करोगे जहां छह महीने सूरज दिखता है, छह महीने सनलाइट मिलती है, छह महीने नहीं रहती है, तो Biodiversity होने का कुछ ज्यादा चांस नहीं रहता। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में सूर्य की ऊर्जा अधिक होती है तो उत्पादक भी अधिक होंगे, पौधे ज्यादा उगेंगे। अधिक उत्पादकता और अधिक विविधता में पोषक होती है और अतः परोक्ष रूप से अधिक विविधता के निर्माण में योगदान मिलता है, ठीक है। ये तीन अपने क्या है, मेन रीजन है। हम्म, आगे चलें। हम्म, सूरज की रोशनी मिलती है।
भैया आज बच्चे कम क्यों हैं, कहाँ चले गए सबके सब? चले आगे। अच्छा, यहाँ पे सारे नए स्टूडेंट हैं, तो पुराने कहाँ गए? पुरानों की बायो पूरी हो गई क्या? वैसे ही बच्चे बोलने लग गए मैम हमको बायो में तो टेंशन ही नहीं है, हमको फिजिक्स केमिस्ट्री की ज्यादा टेंशन है, है ना। ऐसे ही मुझे डाउट ग्रुप पे बच्चे बोलते हैं। नेक्स्ट वाला है अपना प्रजातीय क्षेत्र संबंध। इसमें एक टॉपिक आने वाला है। एक वैज्ञानिक थे अलेक्जेंडर, जो अलेक्जेंडर वॉल हॉलमेंट, इन्होंने क्या किया, अमेरिका के वनों पे अध्ययन किया और अमेरिका में जो पाई जाने वाली जातियां हैं उनकी समृद्धता पे बात की कि उन्होंने कहा कि जैव विविधता ऐसा नहीं कि बढ़ रही है तो बढ़े ही जा रही है, हर चीज की लिमिट है। यह अपन ने चैप्टर नंबर 13 में भी बात की थी कि कोई भी जाति ऐसा नहीं बढ़ेगी तो बढ़ेगी तो बढ़ती जाएगी, पर्यावरण उसको संतुलित कर देती है। वहां पे एक के फैक्टर की बात की थी अपन ने कि के फैक्टर काम में आ जाता है जो सीमित कर देता है। तो इन्होंने भी यही कहा कि अगर कोई प्रजातीय समृद्धता बढ़ रही है, अगर कोई क्षेत्र है जहां पे प्रजातीय समृद्धता बढ़ रही है तो वो एक सीमा तक बढ़ेगी और उस सीमा के बाद उसकी जो वृद्धि है वो या तो लिमिट हो जाएगी या फिर स्थिर हो जाएगी। ठीक है, उन्होंने जीव समूह जैसे पुष्पीय पौधे, एक पे नहीं, उन्होंने काफियों पे किया था, पौधों पे किया, पक्षी पे किया, चमगादड़ पे किया और एक ग्राफ बनाया। ये ग्राफ कैसा था? अति पर्यावलयाकार था, यानी कि हाइपरबोलिक था। इस पे भी पीवाईक्यू है। आयताकार अति परवलयाकार होता है। जब उन्होंने ये ग्राफ बनाया, अभी मैं आपको ग्राफ बताऊंगी, तो वो ग्राफ कुछ ऐसा था, ठीक है, ऐसा ग्राफ मिला जिसको अपन क्या बोलेंगे, अति पर्यावलयाकार या हाइपरबोलिक या हाइपरबोला। तो ऐसा उनको ग्राफ मिला जब उन्होंने अलग-अलग प्रकार की जाति और अलग-अलग प्रकार के पक्षियों में क्या बनाया, ग्राफ बनाया। अब ये ग्राफ कैसे आया, क्यों आया, कहां से आया, कैलकुलेशन कैसे की, वो अपन को नहीं जानना है। अगर आप फिजिक्स पढ़ते हो तो आपको पता है कि ऐसी कैलकुलेशन अपन करते हैं और ग्राफ बनाते हैं, है ना। फिजिक्स में अपन एक वो मैथ्स में भी करते हैं, मैथ्स में अपन एक ग्राफ बनाते हैं और उससे फिर समीकरण निकालते हैं, ऐसा करते हैं ना, वैसे ही ये बनाया गया है। लेकिन अपन को ना तो ये बोला गया है कहीं पे और ना ही अपन को जानना है कि ये कैसे ग्राफ आया। अपन को सिर्फ ध्यान रखना है कि ग्राफ कैसा था और उसकी क्या समीकरण थी।
तो उन्होंने क्या किया, एक समीकरण निकाली इस ग्राफ से और इसमें बताया कि इसमें जो ये आपको ग्राफ दिख रहा है, ये ग्राफ भी आपको बनाना पड़ेगा। ये ग्राफ जो दिखता है उसमें ये जो ब्लू लाइन है वो तो एस है और S equals to C A square है, जबकि जो लॉग पैमाना होता है उस पे जो ग्राफ मिलता है उसकी वैल्यू लॉग एस, यहाँ पे भी लिखा हुआ है log S log C Z log A, ये याद रखना है। हो सकता है ये एमसीक्यू में, एक नंबर में या बड़े क्वेश्चन में भी आपको दिखे। अब इसमें कौन कौन सी चीजें क्या क्या है वो पढ़ लो, ये याद रखना है एक तो कि उन्होंने ग्राफ कैसे निकाला, क्या था उसका। और एस यहाँ पे जाति समृद्धि है, मतलब जाति की वृद्धि है, ए यहाँ पे क्षेत्र है, जेड जो है वो ढलान है ग्राफ की, जिसको अपन साम्यासरण गुणांक या रिग्रेशन कोफिशिएंट भी कहते हैं। इसकी वैल्यू आपको ध्यान रखनी है, अभी नीचे आ रही है कि z की वैल्यू किसमें क्या होती है, ठीक है। तो z क्या है, एक रेखीय ढलान है, जो किसका रेखीय ढलान है, साम्यासरण गुणांक या रिग्रेशन कोफिशिएंट का गुणांक है। और दूसरा अपने पास जो है वो है C और इक्वल्स टू y, जो क्या है, एक इंटरसेक्ट है। ये मैथ्स की बातें हैं, जो जिन बच्चों के एडिशनल मैथ्स है उनको समझ में आ रहा होगा कि इंटरसेक्ट क्या होता है, ठीक है। चलो फिजिक्स में भी पढ़ा होगा। नेक्स्ट चल रहे हैं अपन कि z की वैल्यू 0.1 से 0.2 तक होती है। ये वैल्यू आपको ध्यान रखनी है, हाईलाइट मैंने इसीलिए कर रखी है। अगर क्षेत्र छोटा हो, अगर कोई छोटा क्षेत्र है तो उसके लिए z की वैल्यू 0.1 से 0.2 आती है, वही कैलकुलेशन करेंगे तो आएगी। लेकिन अगर कोई क्षेत्र बड़े हैं, अगर कोई क्षेत्र बड़ा है, जैसे भाई कोई उपमहाद्वीप है वगैरह है, तो z की वैल्यू बढ़ जाएगी और 0.6 से 1.2 के बीच में आ जाएगी। ऐसे ही अगर हम महाद्वीपों पे, बड़े-बड़े जो महाद्वीप हैं उनकी अगर फलाहारी जो फल खाते हैं उन पक्षियों की और मैमेलिया की अगर ये ग्राफ बनाए या रेखा बनाए तो उसमें z की वैल्यू 1.15 आएगी। ये भी एमसीक्यू है कि स्तनधारियों की या पक्षियों की z value क्या होती है, तो 1.15। अच्छा, z value नहीं पूछ के आपको हिंदी में भी पूछ सकता है कि समाश्रण, ये समाश्रण गुणांक, ये वही शब्द याद करना थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन याद करना पड़ेगा, कई बार इसी से आ जाता है क्वेश्चन कि समाश्रण गुणांक क्या है, इसका ग्राफ कैसा होता है, ऐसे करके पूछ ले। तो भाई रिग्रेशन कोफिशिएंट इंग्लिश वाला भी और इंग्लिश के साथ हिंदी वाला भी, दोनों आपको याद करने हैं, ठीक है।
अब है Biodiversity के महत्व। पारितंत्र के लिए जाति विविधता के क्या महत्व है? भाई अगर हमारे पारितंत्र में जाति विविधता नहीं होगी, अगर वैरायटी नहीं होगी, तो हमारे पारितंत्र पे फर्क पड़ेगा, बिल्कुल पड़ेगा, क्योंकि हर जीव दूसरे जीव पे डिपेंडेंट है, संबंधित है, ये अपन को पता है। तो अगर कोई भी जीव खत्म हो जाएगा तो उस पर डिपेंड रहने वाले और नहीं भी डिपेंड है तो पर्यावरण पे, खाद्य श्रृंखला पे, खाद्य जाल पे, सब पे फर्क पड़ता है। तो जाति विविधता का पर्यावरण पे फर्क तो पड़ता है। पर्यावरण के पास पास प्रश्न, इस प्रश्न का कोई निश्चित सटीक उत्तर नहीं है कि क्या किसी समुदाय में प्रजाति की संख्या वास्तविक पारितंत्र के कार्य पर प्रभाव डालती है। ठीक है, एक स्थिर समुदाय उत्पादक साल साल दर साल बहुत अधिक विभिन्नताएं प्रदर्शित नहीं करता है। अगर हम बोले कि हर साल कोई नई जाति उत्पन्न हो जाए तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। आपको पता है जाति तो धीरे धीरे बनती है, और जैव विविधता भी ऐसा नहीं कि हर साल हमको नई नई जैव विविधताएं मिले, उसके लिए भी आपको क्या लगेगा, टाइम लगेगा। लेकिन जैव विविधता का हमारे पारितंत्र पर, इकोसिस्टम पे क्या फर्क पड़ेगा, इसको जानने के लिए अपने पास जो है कुछ साइंटिस्ट ने इस पे एक्सपेरिमेंट किए हैं और कुछ व्यूज दिए हैं, वो अपन को ध्यान रखना है। ठीक है, इन्होंने कहा कि प्राकृतिक और जन्य बाधाओं को रोकने और उनके प्रतिरोध में सक्षम होता है। अगर पारितंत्र में डाइवर्सिटी होती है, विभिन्नताएं होती है, तो पारितंत्र स्थिर रहता है, संतुलित रहता है, बिगड़ता नहीं है। क्योंकि भाई मान लो एक जीव है, वो किसी को खा रहा है और वही जीव किसी दूसरे को भी खा रहा है, तो अगर एक जीव वहां से खत्म हो गया तो उसके पास वैरायटी रहेगी कि वो और किसी को खा पाए। तो जैव विविधता से फायदा तो होता है, स्थिरता रहती है। एक साइंटिस्ट है जिन्होंने कहा था डेविड टिलमैन, इनका स्टेटमेंट पूछा जाता है कि डेविड टिलमैन ने क्या कहा और किसके बारे में कहा, क्या कहा और किसके बारे में कहा। तो इन्होंने क्या कहा वो तो नीचे आ रहा है, किसके बारे में कहा, प्रजातीय समृद्धता के बारे में, प्रजातीय संबंधता की पारितंत्र पर प्रभाव के बारे में या जैव विविधता के पारितंत्र पर प्रभाव के बारे में बताया इन्होंने। इन्होंने कहा कि अगर पारितंत्र पर इन्होंने बहुत ज्यादा प्रयोग किए, मतलब लैब में नहीं प्रकृति में प्रयोग किए ना, लैब से बाहर, प्रयोगशाला से बाहर भी इन्होंने कई प्रयोग किए, और इन्होंने कहा कि अगर वह भूखंड जिसमें अधिक प्रजातियां होती हैं, मतलब कोई ऐसा एरिया जहां पे बहुत ज्यादा प्रजाति होती है, कुल जैव भार में साल दर साल कम विभिन्नताएं दर्शाती है। जैसे जैसे साल बढ़ेंगे विविधताएं कम होती जाएंगी। अगर हम किसी एक पर्टिकुलर एरिया की बात करें तो, पूरी प्रकृति की नहीं कर रहे, पूरे एरिया की बात करें अगर हम, तो यहाँ पे साल दर साल Biodiversity कम हो जाएगी। क्यों? कंपटीशन बढ़ेगा। अगर वो के वो जीव वहीं पे वहीं पे रहेंगे तो भाई उनके आपस में प्रतिस्पर्धा होगी, कंपटीशन होगा, और कंपटीशन होगा तो Biodiversity कम होगी, या तो कोई जीव वहां से छोड़ के चला जाएगा या फिर पूरा ही खत्म हो जाएगा। ये चीज अपन को स्पर्धा वाले नियम से पता है। तो ये रीजन की वजह से उन्होंने कहा कि Biodiversity क्या हो जाती है, कम होती जाती है। उन्होंने अपने प्रयोगों से यह भी प्रदर्शित किया कि विविधता में वृद्धि से उत्पादकता बढ़ती है। अगर Biodiversity बढ़ेगी तो उत्पादकता भी बढ़ेगी, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, है ना, ज्यादा से ज्यादा पौधे उगेंगे, ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्टिविटी आएगी नेचर के अंदर। तो ये स्टेटमेंट आपको याद रखना है। ये एक और इंपॉर्टेंट है भाई, रिवर पोपर परिकल्पना क्या है, ठीक है, रिवर पोपर परिकल्पना क्या है, ये भी इन्होंने दी थी कि जैव विविधता के होने या ना होने से क्या प्रभाव पड़ता है अपने पारितंत्र पे। तो रिवर पोपर किसने दी थी, पहले तो ये आ चुका है, पीवाईक्यू है कि रिवर पोपर परिकल्पना किसने दी थी। एमपी बोर्ड में शायद फिलिंग the blanks में या ऐसे भी कहीं आया हुआ है कि रिवर पोपर परिकल्पना किसने दी थी, तो ये अपन को पॉल हेरलिच ने दी थी। और इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने एक एरोप्लेन का एग्जाम्पल लेके अपन को एक्सप्लेन किया था कि कैसे अपना पारितंत्र जो है वो जैव विविधता अपने पारितंत्र को कैसे प्रभावित करती है। बड़ा ही फनी सा एग्जाम्पल है इनका, मतलब आपको याद हो जाएगा, ऐसा कोई हार्ड नहीं है। इन्होंने कहा कि मान लो कोई एरोप्लेन है, है ना, कोई एरोप्लेन है, तो आपको पता है एरोप्लेन में बहुत सारी चीजें होती है, उसके पंखे भी होंगे और है ना व्हील्स भी होंगे, सब कुछ होगा, और सबके सब मशीन्स हैं, किसी न किसी नट से कसे हुए हैं, है ना, नट लगी हुई है हर जगह, स्क्रू लगे हुए हैं, नट मतलब स्क्रू, तो बहुत सारे स्क्रू लगे हुए हैं हर जगह पे। और अगर अपन सोचे तो ये एरोप्लेन एक पारितंत्र है, ये एरोप्लेन क्या है, एक पारितंत्र है, और इस पे जो नटें लगी हुई है वो मान लो कोई जाति है या जैव विविधता है या कोई स्पीशीज है, जीव है, कोई जाति या जीव है। तो भाई एरोप्लेन में बहुत सारे स्क्रू हैं, मतलब बहुत सारी Biodiversity है। अगर मैं इस एरोप्लेन में से यात्री जब यहाँ से एरोप्लेन में से निकले और एक दो स्क्रू यहाँ से निकाल के ले जाए, बोलोगे कैसे यात्री मैम एरोप्लेन से स्क्रू ले जा रहे हैं, ले जा रहे हैं, ठीक है, ले जा रहे हैं, तो स्क्रू ले जा रहे हैं वो अपने साथ निकाल निकाल के। तो एक दो स्क्रू ले जाने से एरोप्लेन को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा। दस बारह भी ले जाएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हजारों स्क्रू लगे हुए हैं। लेकिन अगर ये स्क्रू बहुत ज्यादा मात्रा में निकाल दिए जाए तो एरोप्लेन को फर्क पड़ेगा, क्योंकि एरोप्लेन के पार्ट्स जो हैं वो लूज हो जाएंगे और एक्सीडेंट होने का खतरा रहेगा। दूसरा, इन्होंने कहा कि ऐसा ही प्रकृति में भी होता है। प्रकृति में अगर Biodiversity है तो एक दो एनिमल के खत्म हो जाने से या एक दो वैरायटी के खत्म हो जाने से शायद एनवायरनमेंट पे कोई फर्क नहीं पड़े, लेकिन यही मात्रा बहुत ज्यादा क्वांटिटी में होती है तो हमको फर्क पड़ता है, पारितंत्र को फर्क पड़ता है, वो डिसबैलेंस हो जाता है, असंतुलित हो जाता है।
फिर उन्होंने कहा कि इसका एक और मेन रीजन भी है, इसका एक और फैक्ट भी है कि वो स्क्रू निकाला कहाँ से जा रहा है, कि भाई यात्री स्क्रू तो ले जा रहा है लेकिन स्क्रू कहाँ से ले जा रहा है इस पे भी डिपेंड करता है। मान लो वो पहले पहले पंखे के स्क्रू ले जाए, है ना, उसके जो लिम्स है उसी के स्क्रू ले जाए, तब तो बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा, भले चार भी निकाल देगा तो फर्क तो पड़ेगा, एक्सीडेंट होने के चांस बढ़ जाएँगे। तो पारितंत्र में किसी जीव के नष्ट होने पे ये भी फर्क पड़ता है कि जीव कौन सा नष्ट हो रहा है। अगर मान लो वो उस पारितंत्र का कोई महत्वपूर्ण जीव था जिसपे दूसरे जीव भी डिपेंडेंट थे, तो फिर पारितंत्र को फर्क पड़ेगा। एक यहाँ पर टर्म आई है, आ, अभी मैं इसको पढ़ रही हूँ, इकोटोन। इकोस्टोन, इकोटोन करके बहुत बच्चे मुझे पूछ रहे हैं। इकोटोन जाति क्या होती है भाई? इकोटोन जाति उसी को कहते हैं, ऐसी जाति जो किसी पर्यावरण में महत्वपूर्ण प्रभाव डालती है, उसको बोलते हैं इकोटोन जाति। ठीक है, की स्टोन जाति, सॉरी इकोटोन तो अलग हो गया, इकोटोन अलग है, की स्टोन, की स्टोन वही मैं कह रही हूँ कुछ मिसिंग है। की स्टोन जाति, की स्टोन जाति क्या होती है? की स्टोन जाति ऐसी होती है जो उस पर्यावरण में बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव डालती है, अगर वो नहीं होगी तो पर्यावरण उथल पुथल हो जाएगा, वो बाकी जीवों को भी प्रभावित करती है। तो इन्होंने क्या स्टेटमेंट दिया कि पारितंत्र जैसे है वो हवाई जहाज की तरह है और उसकी जो जातियाँ हैं वो उसके जोड़ने वाली कील है। अगर हम किसी हवाई जहाज के सभी छोटे-छोटे भाग निकाल दे तो क्या होगा भाई? तो सिर्फ एक एक कील ले जाने या धीरे-धीरे एक-एक प्रजाति के विलुप्त हो जाने से शायद कोई प्रभाव नहीं पड़े, सुरक्षा पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा एरोप्लेन की, क्योंकि एक दो अपने स्क्रू निकाले। लेकिन जब एक से अधिक बार कील निकाली जाएगी तो हवाई जहाज का खतरनाक ढंग से कमजोर हो जाएगा, ठीक है, और ऐसे ही हमारा पर्यावरण भी खत्म हो जाएगा या उस पर प्रभाव पड़ेगा। दूसरा इनका क्या कहना था कि अगर हवाई जहाज के पंखे के प्रमुख भाग से खील निकाल दे, है ना, और वो भले कम ही क्यों ना हो, लेकिन फिर भी अगर कोई ऐसी प्रजाति जो पारितंत्र में कोई विशेष काम कर रही है, कोई विशेष प्रभाव कर रही है, अगर वो नष्ट हो जाए तो तो पारितंत्र को बिल्कुल फर्क पड़ेगा। तो किस भाग से कील को निकाला जा रहा है वो भी डिपेंड करता है कि पारितंत्र या एरोप्लेन कितना डेंजर में आया है। तो इसी को अपन क्या बोलते हैं, रिवर पोपेट परिकल्पना कहते हैं, या आपको टिप्पणी में पूछ सकते हैं। अब आते हैं जैव विविधता की क्षति, कि जैव विविधता क्यों खत्म हो रही है। धीरे धीरे आप देख रहे हो हमारी बहुत Biodiversity दिन ब दिन कम होती जा रही है, वैरायटी खत्म खत्म होती जा रही है। अभी अपन को डाटा देंगे, एक तो यहाँ फुल फॉर्म आ गई है IUCN की, वो याद रखें।
यहाँ पे देखो दे रखा है कि प्रशांत महासागर में 2000 से ज़्यादा जातियाँ जो है वो विलुप्त हो चुकी है और आईयूसीएन ने एक रेड लिस्ट निकाली थी 2004 में, उसके अकॉर्डिंगली। ये तो बहुत पुराना डाटा है, अब तो और कम हो गई होगी, ठीक है। 500 वर्ष में कुल सात हज़ार चौरासी प्रजातियाँ विलुप्त हो गई है और उसमें से भाई 359 तो अपृष्ठधारी है और 338 जातियाँ जो है वो कैसी है, वर्टिब्रेट की है। कौन कौन यहाँ पे क्वेश्चन है, पीवाईक्यू है यहाँ पे, क्या क्या पीवाईक्यू है? एक तो कौन कौन सी जातियाँ विलुप्त हो चुकी है, तो ये देखो ऑप्शनल में भी आया हुआ है क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव में भी एक बार ऐसे भी पूछ रखा था डोडो क्या है, ऐसे पूछा था डोडो क्या है। अब डोडो हमको क्या पता, डोडो हमने ध्यान से पढ़ा हो तो हमको पता होगा डोडो। डोडो एक पक्षी है, कहाँ का है ये? मॉरिशस का पक्षी है और ये विलुप्त जाति है। एक बार बिहार बोर्ड में ये क्वेश्चन आया हुआ है कि डोडो है क्या है, विलुप्त जाति है, आ, संक्रमित जाति है, ऐसे करके दो चार ऑप्शन दे रखे थे, तो विलुप्त प्रजाति है, ठीक है, यहाँ पे दे रखा है विलुप्त हुई पक्षी प्रजाति है। इसके अलावा हमारा एक क्वागा है, वो भी क्या हो चुका है, विलुप्त हो चुका है। ऑस्ट्रेलिया का थाइलेसिन, रूस की स्टेलर समुद्री गाय, वो भी विलुप्त हो चुकी है। ये सब विलुप्त प्राणी है, ठीक है। बाघ की तीन उप प्रजातियाँ बाली, जवान और कैप्सियम, इसमें से देखो कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है। जो क्वेश्चन आए हुए हैं वो मैंने हाईलाइट किए हुए हैं, आगे इनका भी नंबर आ सकता है। पिछले 20 वर्षों में 27 प्रजातियाँ विलुप्त हो चुकी है और जो विलुप्तीकरण है वो संयोगिक है, अचानक ही जो है जातियाँ विलुप्त होती जा रही है, कोई रैंडम नहीं हो रहा है, ठीक है। अब इसका रीजन क्या है, रीजन अपन पढ़ेंगे अभी। वल्नरेबल जातियाँ, सारी जातियाँ जो है धीरे धीरे विलुप्त हो रही है। ये कुछ डाटा है, फिर से पढ़ लेते हैं इसको। वर्तमान में 12% प्रजातियाँ, स्तनियों की 23%, उभयचरों की 32 और जिम्नोस्पर्म की 31, और ये सब खतरे से जूझ रही है, खतरे में है भाई, अगर इनको नहीं बचाया गया तो ये भी गायब हो जाएँगी, ठीक है। और ऐसी प्रजातियाँ, ये परिभाषा लिख लेना, नीचे भी आएगी ये परिभाषा। दुर्लभ प्रजातियाँ क्या होती है? ऐसी प्रजातियाँ जो बहुत कम संख्या में है या अब किसी विशेष स्थान पर ही मिल रही है, हर जगह पे नहीं मिलती, उसको अपन क्या बोलते हैं, रेयर स्पीशीज या दुर्लभ प्रजातियाँ कहते हैं। आनुवंशिक रूप से क्षति जनरल होती है और इसके कारण पर्यावरण पे भी अनुकूलन क्षमता भी कम हो जाती है। अगर जैव Biodiversity कम होगी तो पर्यावरण पे प्रभाव पड़ेगा। क्या क्या प्रभाव पड़ेगा पर्यावरण पे? तो सबसे पहला उत्पादन कम हो जाएगा, पर्यावरण में गड़बड़ियाँ आने लग जाएगी, सूखा, बाढ़, ऐसी चीजें आने लग जाएगी। पारितंत्र की कुछ क्रियाएँ जैसे उत्पादक, जल का उपयोग, पीड़क रोग चक्र, ठीक है। और वर्तमान में पृथ्वी से प्रजातियों के विलुप्तीकरण का छठा विलुप्तीकरण है।
ऐसे ऐसे बहुत सारे हो चुके हैं, सेशन चल रहा है भाई, सीजन चल रहा है, जैसे अपन मैच का सीजन चलता है ना, आईपीएल का सीजन वन, आईपीएल का सीजन टू, ऐसे अपना विलुप्तीकरण का छठा विलुप्तीकरण है ये। मतलब इससे पहले भी बहुत सारे जातियां जो हैं वो पृथ्वी से गायब हो चुकी है, ठीक है, और इसका अपने पारितंत्र पे धीरे-धीरे काफी असर होता है। सवाल आ चुका है भाई, एमपी 2021, राजस्थान 2021 रिसेंटली आए हुए हैं, सारे रिसेंट सवाल हैं। एमपी 21, राजस्थान 21, छत्तीसगढ़ 21, 23 और यूपी 23। जैव विविधता की क्षति के कारण क्या है कि भाई ये Biodiversity जो कम हो रही है इसका क्या कारण है। लॉन्ग आंसर्स में सबसे ज्यादा इस चैप्टर से जो क्वेश्चन आता है वो यही वाला है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसको क्या बोलते हैं, जो चार कारण है हमारे पास जैव विविधता की क्षति के, उनको अपन क्या बोल रहे हैं, पात की चौकड़ी कह रहे हैं। पात की चौकड़ी क्या है, एक बार ऐसे भी पूछ सकते हैं कि भाई पात की चौकड़ी क्या है, तो आप बोलना हमको तो ये पढ़ाया ही नहीं, ये क्या था पात की चौकड़ी। पात की चौकड़ी मतलब जो चार कारण हैं जैव विविधता के, उनको पात की चौकड़ी कह रहे हैं। सबसे पहला कारण, और ये सब नोट कर लें, इसमें थोड़ी चीजें मैंने ऐड भी की है, ठीक है। पर्यावरण क्षति और विखंडन। पर्यावास का मतलब हैबिट, उनका आवास। भाई आप लोगों ने जानवरों के घरों में जाके अपने घर बना लिए, होटलें बना लिए, है ना, कोई बिल्डिंग बना ली है, तो जानवर कहाँ जाएंगे? वो तो धीरे धीरे मरेंगे, या तो वो शहरों में जाएंगे, वहां पे आप उनको मार दोगे, और फिर कहाँ जाएंगे? तो एक तो पर्यावास की क्षति हो रही है और एक विखंडन हो रहा है, मतलब आप टुकड़े करते जा रहे हो भूमि के अलग अलग भागों में। कोई जंगल था उसको काट के कुछ और बना दिया, कोई आ, सड़क बना दी, कोई रोड बना दिया, ऐसे करके आप क्या कर रहे हो, जंगलों को खत्म कर रहे हो। तो इसमें क्या आएगा कि पर्यावरण क्षति में जाति विलुप्तीकरण बहुत बड़ी चीज है। और एक समय हमारे पास 14% से भी अधिक भाग में वन फैले हुए थे, अब केवल 6% रह गए। तो वन काटोगे तो जानवर तो मरेंगे, है ना, वनों से उनका बहुत अच्छा नाता है। ये देखो अमेज़न के जंगल, अमेज़न के वर्षावन जो क्या कहलाते हैं, पृथ्वी के फेफड़े कहलाते हैं। इस पे पीवाईक्यू है, पीवाईक्यू में दो चीजें हैं देखो, एक तो अपन को कह रहा है सीधा सीधा कि पृथ्वी के फेफड़े किसको कहते हैं, तो पौधों को कहते हैं, वो बात भी सही है, पौधों को कहते हैं, एक तो ये आंसर है। लेकिन ऑप्शन में पौधे हो ही नहीं और अमेज़न का जंगल हो तो अमेज़न के जंगल को कहेंगे। अमेज़न के जंगल में भी क्या है, पौधे ही हैं, फेफड़े तो पौधों को ही कहते हैं, लेकिन अमेज़न के जंगल में बहुत सारे वैरायटी के पौधे हैं, इसलिए अमेज़न के जंगलों को या अमेज़न के वर्षावन को पौधों की पृथ्वी के क्या कहा जाता है, फेफड़े कहा जाता है। नीले ग्रह के, नीला ग्रह मतलब अपनी पृथ्वी। तो यहाँ पे भाई धीरे धीरे लाखों जातियां जो है वो गायब हो रही है। क्यों हो रही है? क्योंकि अमेज़न के जंगलों में सोयाबीन की खेती करने या पशुओं के चराने व उगाने के लिए काटा जा रहा है।
अब वहाँ पे वैरायटी है, बहुत ज़्यादा फ़ेमस है अमेज़न के जंगल। अगर किसी ने पहले कभी मेरे मुँह से सुना हो कि मेरा मतलब ऐसा सपना है कि मैं अमेज़न के जंगल में जाऊँ और वहाँ पे वैरायटी देखूँ, कभी डिस्कवरी वगैरह देखते हो ना, वो मैक्सिममली अमेज़न के जंगलों की ही फोटोशूट होती है। वहाँ पे बहुत वैरायटी मिलती है जानवरों और प्लांट्स की, जो आपने कभी नहीं देखे होंगे, ठीक है? तो यहाँ पे बहुत सारी वैरायटी है और उनको काटा जा रहा है। विखंडन क्या है? तो विखंडन की परिभाषा यहाँ पे दे रखी है कि जो भी आवास है उनको किसी न किसी कारणवश छोटे छोटे खंडों में विभाजित कर रहे हैं। खेत में से रोड बना दी, हाईवे बना दिया, घर बना दिया, तो आपने जंगल काटे, जंगल काटे तो उनका आवास खराब होगा, ठीक है? क्या कर दिया आपने? खंडों में बांट दिया है, होम रेंज कर दिया है, जीवन का संकट उत्पन्न कर दिया है। पूर्ण क्षति के अतिरिक्त अनेक आवासों में प्रदूषण संकट पैदा कर दिया है। बहुत सारी समुद्री मछलियाँ जो है वो मर गई है, अति दोहन का शिकार हो रही है, ठीक है? और व्यावसायिक रूप से महत्वपूर्ण कुछ प्रजातियों के अस्तित्व को भी खतरा हो गया है। ये सब हाईवे वगैरह बनाने से, घर बनाने से, होम रेंज बनाने से, बिल्डिंग बना दिया आपने, वहाँ पे वही प्लॉट काट दिए खेतों में, मकान बेचेंगे, तो उस तरीके से आप क्या कर रहे हो, उनके आवासों को खत्म कर रहे हो। दूसरा अपना मेन रीजन है अतिदोहन। अतिदोहन मतलब है लालच, ओवर एक्सप्लोरेशन। भाई एक तो हमारे पौधे हमारे लिए काम कर रहे हैं, आपको फल चाहिए, फूल चाहिए, लकड़ी चाहिए, ले लो, लेकिन आप लालच के लिए अगर उन पौधों को, उन जानवरों को मार रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, अति दोहन कर रहे हो। अति मतलब एक्सेसिव, उस पर टॉर्चर करा जा रहा है अब अपने लालच के कारण, ठीक है। तो हमने क्या किया है भाई, अति दोहन तब होता है जब वन्य समष्टि या कोई भी वन्य जीव के लिए पाए जाने वाले जीवों की संख्या इतनी अधिक होती है कि उस जीव समष्टि का आकार बहुत कम हो जाए। आप उनका उतना उपयोग कर रहे हो कि उससे उस जाति की संख्या पे प्रभाव पड़ रहा है, कम होते जा रहे हैं वो, ठीक है। तो उसको अपन क्या बोलते हैं, अति दोहन। सबसे बड़ा कौन, लालच। जैसे कोई शेर की खाल है, शेर की खाल बड़ी ही महँगी बिकती है तो लोग शेर को मार के खाल बेचते हैं। हाथी दांत बड़े महँगे होते हैं तो हाथियों को मार के हाथी दांत से बेच रहे हैं। चंदन की लकड़ी अवैध रूप से चंदन के जो खेत है वो जो पेड़ है वो काटते हैं। तो ऐसे ऐसे करते हमने बहुत सारी जातियों को विलुप्त कर दिया है, जिसमें से एक है स्टेलर सी काउ और पैसेंजर पीजन, ये तो दो ही एग्जाम्पल है। तो काफी वर्षों में मनुष्य ने अपने लालच के कारण बहुत ज्यादा जो है ओवर एक्सप्लोटेशन किया, जिसकी वजह से बहुत सारी जातियाँ जो है विलुप्त हो गई है। बहुत सारी मछलियाँ, बहुत सारे जीव, बहुत सारे पेड़ पौधे, ये भाई पीजन पैसेंजर है, ठीक है, पैसेंजर पीजन जिसको कह रहे हैं, और ये रही स्टेलर सी काउ।
कोई यूनिक चीज होती है ना तो लोग उसको बाहर बेचते हैं, है ना, पैसा के लिए, लालच के लिए, मार मार के हिरण बेच रहे हैं, शेर बेच रहे हैं, तो इसके लिए। एक और रीजन है हमारा विदेशी जातियों का आक्रमण, कि हम कोई जाति लाते हैं, कोई पौधा लाते हैं, कोई जानवर लाते हैं, सोचते हैं ये बहुत अच्छा है तो हम किसी दूसरी कंट्री से उठा के उसको यहाँ पे ले आते हैं। ऐसा जीव जो हमारा नहीं है, किसी और देश का है या और जगह का है, उसको हम उठा के यहाँ ले आते हैं। जैसे बहुत सारे एग्जाम्पल है, अपन एक प्रिकी पाइन पढ़ा था अपन ने, कैक्टस, एक अपन ने जलकुंभी के बारे में भी पढ़ा हुआ है, है ना, जलकुंभी है, एक गाजर घास है, पार्थेनियम। इन सबको ये हमारी नहीं है, ये इंडिया की नेटिव स्पीशीज नहीं है। नेटिव का मतलब हमारी नहीं है ये, ये हम विदेश से लेके आए थे, अच्छी थी, सुंदर थी दिखने में, तो ले आए, चलो हमारे यहाँ उगाएँगे, डेकोरेशन करेंगे इसका, ऐसे करके, या फिर, अ, सुंदर दिख रही थी। अब इन्होंने क्या किया, ये आई तो आई, लेकिन इन्होंने जहाँ पे भी इनको उगाते थे ये ऐसा प्रभाव डालती थी, ऐसे रसायन सिक्रेट करती है या ऐसा कुछ प्रभाव डालती है कि ये दूसरी जातियों को उगने ही नहीं देती है, खुद ही उगती रहती है और बाकी सबको नष्ट कर देती है। जैसे जलकुंभी के बारे में अपन ने सुना हुआ है, इसको क्या बोलते हैं भाई, कमेंट सेक्शन भरो बेटा, बंगाल का आतंक क्यों कहते हैं? क्योंकि ये इतनी फैलती है कि बंगाल की सारी नदियाँ जो है वो खराब हो गई है, वहाँ के सारे जीव जो नदियों में रहते थे वो मर गए। ये इतनी स्पीड से फैलती है, अपन ने चैप्टर नंबर 1 में देखा है कि बहुत जल्दी फैलती है और पूरा तालाब कवर कर लेती है, तो नीचे वाले जो मछलियाँ हैं उनको ऑक्सीजन ही नहीं मिल पाती, प्लस ये सड़ती है तो यूट्रिफिकेशन करती है, बदबू फैलाती है, उससे भी कार्बनिक पदार्थ इकट्ठे हो जाते हैं, पानी गंदा हो जाता है, उससे भी मछलियाँ मर जाती है। और गाजर घास का तो कहना ही क्या, आप ही अपने घर के बाहर निकल के देख लो, बहुत मिल जाएगी। एक कैमराना, लेंटाना कैमराना, अभी फोटो बताऊँगी, ये सब बर्बादी के कगार पे है, ये हर जगह उग जाती है और दूसरे पौधों को उगने ही नहीं देती है। ठीक है, दक्षिणी अमेरिका में एक लेक थी, ये तो भाई दक्षिणी अमेरिका का एग्जाम्पल है, मछली नाइल लेके आया गई, ठीक है, नाइल को लेके आए, ये मछली है। अब इसने क्या किया, जिस तालाब में इसको रखा गया था वहाँ पे एक मछली रहती थी जो मूल निवासी थी, मतलब वहीं रहती थी, उस तालाब में रहती थी, और ये बाहर से लेके आए थे। अब इसने क्या किया, वहाँ पे रहने वाली 200 से अधिक सिचलिड मछलियों को साफ कर दिया। ये ऐसी फैली, ऐसी फैली कि उस तालाब में रहने वाली जो 200 से भी ज्यादा प्रजातियाँ थी सिचलिड की, उनको खत्म कर दिया, खुद राज करने लग गई वहाँ पे, खत्म कर दिया। तो भाई Biodiversity कम हो गई ना, 200 से ज्यादा वैरायटी किसको कहते हैं, उतनी वैरायटी कम हो गई, और ये तो अकेली थी, ठीक है, ये देखो, ये रहा लेंटाना कैमराना, इसको देखा हो कभी? बिल्कुल देखा होगा, इसमें खुशबू आती है अलग सी, ठीक है। और ये कांग्रेस घास है, बड़ी बदनाम, पार्थेनियम जिसको अपन कहते हैं, ये भी हर जगह उग जाती है। तो ये भी हमारे देश में जो है खरपतवार है। खरपतवार मतलब जो कहीं भी उग जाता है, जैसे इनको बेशरम भी कहते हैं, बेशरम के पौधे जो कहीं भी उग जाते हैं, इनको कोई शर्म नहीं है, ठीक है। इन्होंने इतना आतंक फैला रखा है, ये कहीं भी उग जाते हैं, दूसरे पौधों को उगने भी नहीं देते, ऐसे रसायन सिक्रीट करते हैं। तो इसकी वजह से भी Biodiversity खत्म हो रही है, क्योंकि ये दूसरों को उगने ही नहीं देती। ऐसे ही कैटल फिश जो क्लेरियोस गैपियन है, वो भी अवैध रूप से, मतलब नॉन लीगली, बायोपायरेसी कह सकते हैं इसको, बायोपायरेसी करके कहीं से लाई गई और इसने क्या किया, दूसरी जातियों को खत्म कर दिया। दूसरी जो कैटल फिश की जातियां थी देसी, उनको खत्म कर दिया, खुद बढ़ने चढ़ने लगी, तो इसने भी Biodiversity को खत्म किया। उसके बाद है सहविलुप्तीकरण। देखो ये वाला लॉन्ग में तो आपने देखा ऊपर, लेकिन ये अलग-अलग में भी आए हुए हैं। जैसे यूपी 2023 में बोला है कि सह विलुप्ति पे टिप्पणी करो, ऐसे बोला है। लॉन्ग में तो आया ही हुआ है, वहां पे देखा आपने ऊपर कहाँ कहाँ आया हुआ है, यूपी में भी आया हुआ है, लेकिन टिप्पणी वाले में भी ये दे रखा था, तो जरूरी नहीं कि टिप्पणी वाले में ये दे रखा है तो यही आए, ऊपर वाले दो में से भी कुछ आ सकता है, ठीक है। चौथा वाला अपना कारण है सहविलुप्तीकरण, को एक्सटिंक्शन। कई बार ऐसा होता है कि कोई जाति है वो गायब हो गई है ना, उसकी जाति खत्म हो गई, अब उस जाति को खाने वाला या उस जाति पे निर्भर रहने वाला जीव भी लटक जाएगा, क्योंकि उसका एकमात्र सहारा तो वो जाति थी। अगर वो जाति ही खत्म हो गई तो उसके साथ रहने वाला, उसके साथ जैसे अपन ने एक सहजीवन पढ़ा हुआ है, सहजीवन, सिम्बायोसिस, सिम्बायोसिस पढ़ा हुआ है। सिम्बायोसिस में अपन क्या कहते हैं कि दोनों जातियां एक साथ रहती है, है ना, और इसमें से एक भी जाति अगर खत्म हो जाती है तो दूसरी अपने आप, जैसे लाइकेन, लाइकेन में कवक और शैवाल को अलग कर दो तो दोनों खत्म हो जाते हैं। तो ऐसा नॉर्मल और भी होता है जो सहजीवन करते हैं, और मान लो अगर उसमें से एक जाति पूरी पृथ्वी से ही गायब हो जाए तो उसके साथ डिपेंड रहने वाला जीव भी खत्म हो जाता है, उसी को अपन कहते हैं सहविलुप्तीकरण। तो ये सहविलुप्तीकरण का उदाहरण है। जैसे भाई पोषक मछली है, कोई मछली है, उसके ऊपर अविकल्पी रूप से, अविकल्पी मतलब ऑब्लिगेटेड, जैसे कोई मछली है, है ना, उस पे कोई परजीवी रह रहा है छोटा सा, ये परजीवी रह रहा है, ये इसी मछली पे रहता है और किसी मछली पे नहीं रहता, पर्टिकुलर उसी स्पीशीज की मछली पे रहता है। अगर मान लो दुनिया से ये वाली स्पीशीज खत्म हो जाए तो इस पर रहने वाला ये जीव भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि इसके पास तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, अविकल्पी है ये, इसके पास कोई और ऑप्शन नहीं है उसके अलावा, ठीक है। इसी को अपन क्या बोलते हैं, सहविलोप। जैसे परागणकर्ता और सहोपकारिता, सहोपकारिता मतलब वही सहजीवन। जैसे अपन ने पढ़ा अंजीर, अंजीर की कई जातियों का जो परागण है वो कीटों के द्वारा होता है। ये चैप्टर नंबर थर्टीन में पढ़ा हुआ है, आप लिख सकते हो यहाँ पे। तो कीटों के द्वारा होता है। अगर ये मान लो ये कीट जिनसे इसका परागण होता है वो इस धरती से खत्म हो जाए तो अंजीर का परागण नहीं होगा, पॉलिनेशन नहीं होगा, पॉलिनेशन नहीं होगा तो अंजीर की जाति आगे नहीं बढ़ेगी, और जाति आगे नहीं बढ़ेगी तो अंजीर भी खत्म हो जाएगा, फिग। तो वो भी आप लिख सकते हो। तो कई जगहों पे सहविलुप्तीकरण का भी शिकार होता है। नेक्स्ट देखो, ये छत्तीसगढ़ बोर्ड 2021 में आया हुआ है, ये थोड़ा सा न्यू है। ये अपन को छत्तीसगढ़ बोर्ड ने पूछा था कि वन्य जीवों के विलुप्तीकरण के क्या कारण है। कारण तो वही है जो अपन ने आगे लिखे, लेकिन उसको थोड़ा सा और अपन ने चेंज करके लिख दिया, वो भी लिख दोगे तो भी सही है, है ना, गलत वो भी नहीं है, लेकिन इस तरीके से भी लिख सकते हो। अगर थोड़ा सा छोटे नंबर में क्वेश्चन आ जाए तो अपन लिख सकते हैं कि भाई नई जातियां जो है वो विकसित होती है, उससे विलुप्तीकरण हो जाता है। भूकंप, सुनामी, ऐसी जो प्राकृतिक समस्याएं आ जाती है उससे वन्य जीव जो है वो खत्म हो जाते हैं। जो कृषि, उद्यान, भूमि आदि का उपयोग कर लेते हैं, वही अपन पर्यावास और विखंडन करते हैं, उससे भी जातियां विलुप्त हो जाती है, है ना। जीवों को अवैध रूप से शिकार करना, लोग अपने लालच के लिए लोगों दूसरे जीवों को मारते हैं, उससे भी विलुप्तीकरण हो जाता है। और प्रदूषण भी एक कारण हो सकता है, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट बना के भी आप इस तरह से आंसर दे सकते हो। कारण वही है, बस उसी को एक दो और बढ़ा के अपन ने यहाँ पे लिख दिया। ये छत्तीसगढ़ 2021 में क्वेश्चन आया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना जैव विविधता संरक्षण। भाई जैव विविधता का संरक्षण कैसे करें? जैव विविधता तो खत्म हो गई, ठीक है, खत्म हो रही है, लेकिन उसका संरक्षण कैसे करें, ये भी अपना छत्तीसगढ़ 2020, 21 और बिहार 23 में क्वेश्चन आया हुआ है। संरक्षण करने के लिए, अच्छा संरक्षण क्यों आवश्यक है, सबसे पहला तो इस पे भी क्वेश्चन है कि संरक्षण करना क्यों जरूरी है, क्यों आवश्यक है, ऐसा क्या जरूरी है कि अपन इनका संरक्षण करें, तो वो भी आया हुआ है छत्तीसगढ़ में, यूपी में और बिहार में। तो अपने पास तीन रीजन है कि अपन को जैव विविधता का संरक्षण करना चाहिए। क्यों? क्योंकि अपने लिए फायदेमंद है, इसीलिए जैव विविधता का संरक्षण अपन को करना है। लेकिन क्या फायदा पहुंचाती है, तो इन फायदों को अपन ने तीन कैटेगरी में बांटा है। एक संकीर्ण लाभ यानी कि छोटे लाभ, दूसरे व्यापक लाभ और तीसरे है नैतिक लाभ।
ठीक है, सबसे पहले अपन बात करने वाले हैं संकीर्ण लाभ की। तो छोटे लाभ कौन कौन से हैं? तो ऐसे कुछ लाभ जो हमें प्रत्यक्ष लाभ प्राप्त होता है, मतलब सीधे सीधे दिख रहा है कि अपन को इससे ये लाभ हो रहा है, ऐसे लाभ जो अपन को छोटे हैं, ज्यादा बड़े नहीं है, लेकिन अपन को डायरेक्टली दिखते हैं कि अपन को Biodiversity से या जीवों से ये लाभ होता है। सबसे पहला उसी के अंदर पहला है औषधीय मूल्य। हमको पौधों से क्या मिलती है भाई? औषधियां मिलती है। बहुत सारे ऐसे पौधे हैं, बहुत सारे ऐसे जीव हैं जिनसे अपन को अलग-अलग प्रकार की औषधियां मिलती है। दो पच्चीस हजार से भी ज्यादा पादप प्रजातियां ऐसी है जिनका उपयोग अपन किसमें करते हैं? चिकित्सा के रूप में करते हैं, मेडिसिनल यूजेस हैं उनके। ठीक है, इसलिए ये भाई बिहार का क्वेश्चन है, बायो प्रोस्पेक्टिंग। क्या होता है बायो प्रोस्पेक्टिंग? कि अपने पास जो जैव विविधता है उनके जो आणविक स्तर पे या आनुवंशिक स्तर पे जो चीजें हैं उनका अध्ययन करके, उनको अनुसंधान करके उनका उपयोग करना, उसको क्या कहते हैं? बायो प्रोस्पेक्टिंग कहते हैं। जैसे अफीम, इसका एग्जांपल दे सकते हो। अफीम जो है वो तो ड्रग है, लेकिन उसी अफीम का यूज अपन मॉर्फिन के रूप में करते हैं, दर्द निवारक के रूप में, है ना, पेन किलर के रूप में करते हैं। ऐसे ही सफेद लीलो जो है उसको एस्पिरिन विकसित करते हैं। एस्पिरिन के नाम सुना आपने, दवाई आती है एक एस्पिरिन, उसको ही बनाने में यूज करते हैं। ऐसे ही बहुत सारी औषधियां हैं जिनका उपयोग अपन अलग-अलग चीजों में करते हैं, जैसे कि वारफारिन, इसका यूज उपयोग थक्का रोधी के रूप में करते हैं, ब्लड क्लॉटिंग, खून का थक्का जम जाता है ना, तो थक्का जमने से रोकने के लिए अगर अपन को कुछ डालना है तो अपन क्या डालते हैं? वॉरफायरिन नामक एक औषधि का या शक्तिशाली थक्का रोधी को भी उपयोग। ये सब किससे मिल रहे हैं अपन को? Biodiversity प्लांट से मिल रहे हैं, कुछ एनिमल से भी मिलते हैं, तो यहाँ पे प्लांट के बारे में दे रखा है। दूसरा है अपन को क्या मिलती है? कृषि महत्व होते हैं। कृषि में बहुत सारे यूज है, हमारे खाने पीने से लेके बहुत सारी चीजें अपन को प्लांट से मिलती है, फल फूल सब कुछ। औद्योगिक क्षेत्र में ये जितने भी आप उद्योग बना रहे हो, लकड़ियां बना रहे हो, इत्र बना रहे हो, खाने की चीजें बना रहे हो, डाई बना रहे हो, रबड़ बना रहे हो, वैक्स बना रहे हो, शहद बना रहे हो, ये सब हमको कहाँ से मिल रहे हैं? पौधों और जीवों से। फिर है उसके बाद व्यापक लाभ, जो बड़े लाभ हैं, थोड़े से एडवांस है, थोड़े से बड़े हैं। इसमें क्या क्या आएगा आपके? सबसे पहले आएगा जैव भू रासायनिक चक्र, ये अपन ने पढ़ा हुआ भी है चैप्टर नंबर 14 के अंदर कि बहुत सारे चक्र चलते हैं, ऑक्सीजन, कार्बन, कार्बन, ऑक्सीजन, पानी का, नाइट्रोजन का, ये सब चक्र चलते हैं, जिसकी वजह से चीजों को अब क्या मिलता है, भरपाई होती रहती है पारितंत्र में।
अकार्बनिक पोषक तत्वों के परिवर्तन से योग्य बनाते हैं। भाई जो अपघटक है हमारे, वो सड़ी गली मृत चीजों को खाते हैं तो हमारा पर्यावरण स्वच्छ बना रहता है, अपशिष्ट को निपटाते हैं। स्वच्छ जल की प्राप्ति हमें पर्यावरण से होती है, पर्यावरण के जीवों से होती है। ये नहीं होंगे तो स्वच्छ जल कैसे मिलेगा? बाढ़ को रोकते हैं पौधे, है ना, बारिश करवाते हैं, बाढ़ को रोकते हैं, सूखे से बचाते हैं। ये सारे लाभ जो हैं हमको पर्यावरण से मिलते हैं, इसलिए हमको पर्यावरण को बचाना है। अब हमको जैव विविधता को बचाना है। क्यों बचाना है? देखो लालच के लिए बचाएँगे अपन, तो ऐसे ही किसी को बचाते ही नहीं है। तो अपन ये बता रहे हैं कि हमको ये ये लाभ मिलते हैं, इसलिए हमको जैव विविधता बचानी है। अपने मतलब के लिए कर रहे हैं अपन, किसी पे एहसान नहीं कर रहे। सौंदर्य के रूप में आपको मैंने कहा था कि कभी हम बहुत स्ट्रेस हो जाते हैं तो हम लोग मोबाइल टीवी में घुस जाते हैं, लेकिन अगर आप नेचर की तरफ देखोगे, कहीं गार्डन में जाओगे, कहीं घूमने जाओगे जहाँ नेचुरल चीजें हैं, तो आपको मजा आएगा उनको सुनने में, चिड़ियों की आवाज सुनने में, प्रकृति, ठंडी ठंडी हवा आ रही है, आसपास क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, कोई जानवर कैसे बिहेव कर रहा है, उनको देख के भी कई बार हमको खुशी मिलती है, सौंदर्य मिलता है, ठीक है, मन को खुशी मिलती है। एथिक्स, एथिकल भी वैल्यू है हमारी कि हमको हमारे कई जीवों को बचाना चाहिए, ये हमारा नैतिक कर्तव्य है। हम खाली इस जीव, इस पृथ्वी के बुद्धिमान जीव तो हैं, लेकिन हमको बुद्धिमानता साबित कैसे करनी होगी कि हमें दूसरों को भी जीने देना है। ऐसे नहीं सोचना है कि हम ही हैं इस पृथ्वी पे और सबको मार दो, बाकी अपने मतलब के लिए सबको मारते रहो, ऐसा नहीं करना है। इसीलिए भी हमको जैव विविधता बचानी है। शायरी आ गई है भाई, तो थोड़ा सा देखिए जरा इसको। चलो भाई, क्या है कि कोई भी लक्ष्य बड़ा नहीं होता, जीता वही जो डरा नहीं, ठीक है। कोई भी लक्ष्य हमको कई बार ऐसा लगता है यार ये तो बहुत टफ है, ये तो हो ही नहीं पाएगा, लेकिन बड़ा नहीं होता है, जीतता वही है जो कभी भी डरता नहीं है। जैसे आजकल बच्चों को बड़ा डर लग रहा है, है ना, कई बच्चे मुझे कहते हैं कि मैम सब कुछ पढ़ा हुआ है, लेकिन हम जब टेस्ट देने बैठते हैं, एग्जाम देने बैठते हैं, सब भूल जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? तो भाई ऐसा नहीं होना चाहिए, हमको डरना नहीं है। डरोगे तो खत्म, क्योंकि मैंने आपसे कहा था आपका ब्रेन फिर आपके डर को सही करने में लग जाता है, फिर वो वहाँ नहीं लग पाएगा जहाँ लगना चाहिए, ठीक है। डर मुझे भी लगा फासला देखकर, मुझे भी लगा कि भाई वो वहाँ पे मंजिल है, इतनी दूर पता नहीं मैं पहुँच पाऊँगा या नहीं, एग्जाम तक मेरे को याद रह पाएगा या नहीं रह पाएगा, सब भूल तो नहीं जाऊँगा। लेकिन मैं बढ़ता गया रास्ता देखकर, लेकिन मैं चलता रहा, रिवीजन करता रहा कि चलो आज नहीं कल एग्जाम होगा, कल नहीं परसों होगा, भूल गया कोई बात नहीं, याद करते रहे। तो मैं रास्ता देखकर चलता रहा, खुद ब खुद मेरे नजदीक आती गई मेरी मंजिल और मेरा हौसला देखकर।
ठीक है? तो धीरे धीरे जो है मेरी मंजिल मेरे नज़दीक आती गई। ये हौसला देखकर कि बंदा हार नहीं मान रहा है। बंदा भूल रहा है, फिर याद कर रहा है, बंदा भूल रहा है, फिर याद कर रहा है तो अपन को ऐसे ही चलते रहना है। ठीक है? बेटा डीएनए तो आरएनए को संश्लेषित करेगा ना? चलो, आगे चलें। नेक्स्ट है, वो भी इंपॉर्टेंट है कि जैव विविधता को हम कैसे संरक्षित करें। भाई, जैव विविधता संरक्षित तो करनी है, कैसे करें? तो कैसे करें तो उसके लिए अपने पास दो उपाय हैं और दोनों ही उपाय इंपॉर्टेंट है। एमपी 2020, यूपी 20, 22 और 23 ठीक है? ये आया हुआ ऐसे ही है, कभी आ जाता है कैसे संरक्षित करोगे, कभी सीधे आ जाता है कि जैव विविधता के संरक्षण के उपाय बताओ, तरीके बताओ, ठीक है? दोनों में से सबसे पहला है स्वस्थानीय संरक्षण। तो स्वस्थानीय संरक्षण क्या है भाई? स्वस्थानीय संरक्षण नीति में पूरे पारितंत्र का संरक्षण किया जाता है। भाई स्वस्थानीय का मतलब क्या है? जहाँ जीव है, जहाँ जीव है उसके प्राकृतिक आवास में उसका संरक्षण, जहाँ पे वो मिल रहा है वहीं के वहीं उसको संरक्षित कर दो, वहाँ से हिलाना नहीं है। जैसे शेर है, शेर जिस जंगल में मिल रहा है उस जंगल को प्रोटेक्ट कर दो कि इस जंगल में अब शिकार नहीं चलेगा, शेर रहेगा इधर, कोई मकान नहीं बनेगा, कोई बिल्डिंग नहीं बनेगी, वहीं के वहीं उसको संरक्षित कर देना, तो उसको बोलते हैं स्व। स्व का मतलब खुद, इसको क्या बोलते हैं भाई? इन सीटू। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? In situ. इसमें पूरा के पूरा पारितंत्र संरक्षित हो जाता है और जो जीव होता है उसको वहीं के वहीं पे संरक्षित कर देते हैं जहाँ पे वो मिल रहा है, चाहे वो कोई पौधा हो, कोई जंतु हो, कोई भी हो, उसको वहीं पे प्राकृतिक आवास में संरक्षण देते हैं। ठीक है, अब इसके लिए पहले अपन को पता होना चाहिए कि ये अपन संरक्षण करे कैसे। तो एक बीच में टॉपिक आ जाता है जो बड़ा हाईलाइटेड है, जैव विविधता के हॉटस्पॉट। ऐसे हमारे इस दुनिया में बहुत सारे एरिया है जहाँ पे बहुत ज्यादा वैरायटी मिलती है। जैसे अभी अपन ने कहा अमेज़न के जंगल, तो अगर अपन उनको संरक्षित कर ले, उन एरियाज को संरक्षित कर ले, तो अपनी जैव विविधता संरक्षित हो जाएगी। अब अमेज़न के जंगल उठा के यहाँ तो नहीं ला सकते ना, उनको वहीं के वहीं पे संरक्षित करना पड़ेगा। तो वो स्वस्थानीय संरक्षण का ही एक क्या है, एग्जाम्पल है। तो पहले सबसे पहले हॉटस्पॉट क्या होते हैं उनकी परिभाषा लिखनी है आपको। ये आ चुका है हॉटस्पॉट क्या होता है, इंडिया में कौन कौन से हॉटस्पॉट है, उनकी क्या विशेषता है।
ऊपर देख रहे हो आप, ठीक है। तो ऐसे स्थान जहाँ पे स्थानीय जातियों की, स्थानीय जातियाँ मतलब जो वहाँ पे पाई जा रही है, उनकी बाहुल्यता होती है, मतलब बहुत ज्यादा पाई जाती है, और ऐसी जातियाँ होती है जो विलुप्त होने के कगार पर भी हो, वैरायटी भी हो, प्लस उनके जीवन पे खतरा मंडरा रहा है, उनको अपन किसमें डाल देते हैं, हॉटस्पॉट में डाल देते हैं। मतलब जहाँ पे जैव विविधता बहुत ज्यादा है और अगर उनको संरक्षित नहीं किया गया तो धीरे धीरे वो खत्म हो जाएगी, क्योंकि लोग आपको पता ही है कितने बदमाश हो गए हैं, ठीक है। तो वहाँ उच्च स्थानिक इंडेमिज्म, इंडेमिज्म क्या होता है, ऐसी जाति है जो किसी पर्टिकुलर एरिया में पाई जाती है, उनको कहते हैं इंडेमिक स्पीशीज। तो इंडेमिक होती है, जैसे स्थानिकता बोलते हैं, ये प्रजातियाँ किसी विशेष भौगोलिक क्षेत्र तक ही सीमित होती है और ये विश्व में कहीं और नहीं पाई जाती, उनको क्या बोलते हैं, इंडेमिक स्पीशीज। तो इंडेमिक स्पीशीज के अंदर इसको क्या करते हैं, संरक्षित कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ आंकड़े हैं और हॉटस्पॉट है कि 44% जो है अपने विश्व में पादपों की इतनी जातियाँ पैंतीस प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत हॉटस्पॉट में पाई जाती है, जो जैव विविधता जहाँ पे ज्यादा मिलती है। स्थलियों का 1.4%। इंपॉर्टेंट ये है, पहले भारत पूरे वर्ल्ड में 25 Biodiversity हॉटस्पॉट थे, ठीक है, लेकिन बाद में 9 ऐड कर दिए गए और 34 हो गए। अब ये भी पुराना डाटा है, न्यू जो है वो 36 है, न्यू जो है वो कितने हैं, 36 है पूरे वर्ल्ड में। पूरे वर्ल्ड में 36 हॉटस्पॉट है, लेकिन अपनी बुक थोड़ा पुराने हिसाब से चल रही है तो उसमें 34 दे रखे हैं। और यहाँ पे जो है इंडिया में कौन-कौन से हैं ये भी आपको याद रखना है। सबसे पहले अपन बात करेंगे कि हॉटस्पॉट होने के लिए क्या होना चाहिए। सबको हॉटस्पॉट बना दे? नहीं, सबको हॉटस्पॉट नहीं बनाते। जैसे ऑस्ट्रेलिया के ग्रेट बैरियर रीफ को बनाया हुआ है, जहाँ पे अपनी कोरल्स उगी हुई है, है ना, इंडिया में सबसे बड़ी कोरल यहीं पे होती है ऑस्ट्रेलिया के अंदर। कैलिफोर्निया को बनाया हुआ है, मेडागास्कर द्वीप को बनाया हुआ है, तो क्यों बनाया हुआ है? अमेज़न को बनाया हुआ है, तो क्यों बनाया हुआ है? क्योंकि पहला तो यहाँ पे कोई ना कोई इंडेमिक स्पीशीज होनी चाहिए, मतलब ऐसी कोई जाति जो सिर्फ वहीं पाई जाती है या वहाँ पे और दो चार जगहों पे ही मिलती है, सभी जगहों पे नहीं मिलती। दूसरा, संकट का स्तर, हो सकता है वहाँ पे जातियों को खतरा हो, जातियाँ खत्म होने वाली हो, तो उसको हॉटस्पॉट बना देते हैं ताकि उसकी निगरानी हो सके। और कुल प्रजाति समृद्धता, मतलब उसमें वैरायटी कितनी है, वैरायटी भी होनी चाहिए, ठीक है। तो वैरायटी के आधार पर भी हॉटस्पॉट को तय किया जाता है। ये आ गए हैं अपने इंडिया के हॉटस्पॉट, और ये इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछे जा रहे हैं भाई। एमपी 2023, झारखंड 23, बिहार 21। अब यहाँ पे बिहार वाले मेरी बात सुन ले स्पेशली, और बोर्ड वाले भी सुन सकते हैं कान खुले रख के। बिहार 2021 में क्वेश्चन ऐसा आया था कि इंडिया के हॉटस्पॉट कौन से हैं, पहले तो ये बता दो, और उनकी विशेषताएं भी बताऊं जो कि अपनी एनसीईआरटी में नहीं दे रखी है। अपनी एनसीईआरटी में नाम दे रखे हैं, प्लस एक और चीज है, अपनी एनसीईआरटी में तीन हॉटस्पॉट दे रखे हैं, लेकिन करंटली अगर अपन आज का डाटा देखें तो चार है। एक तो पश्चिमी घाट वाला श्रीलंका, एक इंडो बर्मा, एक हिमालय और एक सुंदरलैंड, ये चार है, ठीक है। तो आप चार भी लिखोगे तो नंबर नहीं कटेंगे क्योंकि करंटली चार है और अपनी बुक में तीन ही दे रखे हैं। उसका एक रीजन है कि इनमें से ये और ये तो वैसे भी कुछ कुछ बर्मा के अंदर आते हैं और कुछ अपना अंडमान निकोबार के अंदर आते हैं, इसीलिए इनको पूरा टोटली इंडिया में काउंट नहीं करते, ठीक है। तो तीन और चार के बीच में जो कंफ्यूजन है उसको थोड़ा सा दूर करें। बुक में तीन दे रखे हैं, वैसे चार है। सुंदरलैंड भी जो है वो हॉटस्पॉट के अंदर आता है। अब मैंने यहाँ पे फटाफट से कुछ स्पेशलिटी लिख दी है बिहार वालों के लिए, क्योंकि बिहार वालों के लिए ये पूछ लिया था कि कुछ विशेषताएं बता दो, तो अभी क्या विशेषता है, और नंबर भाई चार पांच नंबर के अंदर क्वेश्चन आया था, तो खाली नाम लिखने से क्या होगा। तो वहां पे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बोला था ना कि जब अपन को छापना होगा, कुछ फेंकने वाली जब चीजें आएंगी तब अपनी वो चीजें काम में आएंगी। अब यहाँ पे किसी को संख्या याद नहीं है, अगर आज मान लो फिर से दोबारा ये क्वेश्चन आ जाए और आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहे, तो ये थोड़ा सा नोट कर लो कि क्या-क्या विशेषता है, क्या-क्या स्पेशलिटी पाई जाती है। जैसे हिमालय में भाई ये ये जातियां पाई जाती है, हिमालय में एशियाई जल भैंस मिलती है, जंगली गेंडा मिलता है, है ना, एक सींग वाला गेंडा मिलता है, ये हिमालय की विशेषता है। पश्चिमी घाट जो है वो पश्चिमी किनारे पे होता है। अब ये आंकड़े थोड़े बहुत आप अपनी मर्जी से लिख सकते हो, इसमें कुछ रोल नहीं है ज्यादा, थोड़ा बहुत आप ऊपर नीचे करके लिखोगे किसी को पता नहीं चलेगा, लेकिन यार फंस जाए क्वेश्चन में तो यही उपाय है। तो थोड़ा सा यही अपन स्पेशलिटी लिख देते हैं यहाँ पे। फिर है इंडो बर्मा, तो इंडो बर्मा में भाई इतनी सारी जातियां पाई जाती है, और ये वियतनाम है, वैष्णव में किसी अन्य स्थान पर नहीं मिलती, विश्व में, विश्व में किसी अन्य स्थान पे नहीं मिलती है ये, ठीक है। और यहाँ पे अत्यधिक देखो ज्यादातर में देखो चीता है, बाघ है, गेंडा है, एक वो, अ, मकाऊ है, ये स्पेशलिटी है इन, अ, सारे हॉटस्पॉट की जो ज्यादातर अपन को मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद सुंदरलैंड में 2013 के अंदर इसको बायोस्फीयर घोषित कर दिया गया, ये भी जो है क्या है, हॉटस्पॉट है। निकोबार, अंडमान निकोबार में स्थित है ये, और यहाँ पे प्रवाल भित्तियां मिलती है, कोरल रीफ्स मिलती है। कोरल रीफ्स वही जो ऑस्ट्रेलिया में मिल रही है, सिलेंटेटा संघ के प्राणी, ठीक है, जो हार्ड हो जाते हैं, वो मूंगा पहनते हैं ना अपन अंगूठी में, वो कोरल होता है, ठीक है।
अब क्या करना है, भारत में सुरक्षित क्षेत्र तंत्र, इस पे भी कोई क्वेश्चन नहीं है, इसको बस एक बार ऐसे देख लो कि यहाँ पे क्वेश्चन आएगा तो एक एक नंबर में आएगा। सबसे पहला क्वेश्चन जो मैंने हाईलाइट कर रखे हैं, ये पुराना डाटा है भाई, ये पुराना है ओल्ड, ये न्यू है, तो दोनों में आपको बता देती हूँ। पुराना वाला आपको एनसीईआरटी में दिखेगा, नया वाला करंट है एकदम। 18 बायोस्फीयर है, ये तो आ चुका है, पीवाईक्यू है अपने इंडिया में। उसके बाद 106 राष्ट्रीय पार्क है, उसके बाद 773, इसके पूछने के चांसेस कम है, इन दोनों के थोड़े से ज्यादा है, ठीक है। ये नया है, ये पुराना डाटा है कि हमारे इंडिया में कहाँ कहाँ पे भाई संरक्षण करा हुआ है चीजों का, ठीक है। जैव मंडल प्राक्षण, इस पे क्वेश्चन है भाई राजस्थान 2021 कि बायोस्फीयर क्या होते हैं। बायोस्फीयर क्या होते हैं, पूरे के पूरे जंगलों को, बड़े से क्षेत्र को संरक्षित कर देते हैं। उसमें गांव भी आते हैं, कोई शहर भी आ जाता है, बड़ा होता है काफी एरिया इसका, ठीक है, उसको संरक्षित कर देते हैं। और यहाँ पे पादप और जंतु दोनों को संरक्षण दिया जाता है, मतलब वही पूरा तंत्र। स्वस्थानीय संरक्षण का ही उदाहरण है ये। अभी जो अपन पढ़ने वाले हैं सारे स्वस्थान के, सारे स्वस्थान संरक्षण के उदाहरण है, ठीक है। बाहरी स्थान अपने आप आ जाएगा। ये विश्व में 95 देशों में 411 जैव मंडल क्षेत्र है और इसमें भाई, इसमें भी डाटा चेंज हो गया, जो मैंने आपसे कहा 18 हो गए हैं बायोस्फीयर इंडिया के अंदर, ठीक है। तीन क्षेत्र होते हैं, इस पे आया हुआ है क्वेश्चन कि बायोस्फीयर में कितने अनुक्षेत्र होते हैं। तो बायोस्फीयर को तीन क्षेत्रों में बांटा गया है। पहला वाला जो क्षेत्र है उसको अपन कहेंगे जो अपना है कोर क्षेत्र। देखो कोर क्षेत्र होता है बीच में, यहाँ पे कोई भी मानव क्रिया वैलिड नहीं है, किसी भी मानव की एंट्री नहीं है, ना यहाँ से लकड़ी काटने देते हैं, ना यहाँ पे कुछ करने देते हैं, बिल्कुल कोर रीजन है, किसी को जाने भी नहीं देते। कुछ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लोग वहां पे रहते हैं निगरानी रखने के लिए। डेंजरस जोन भी होता है क्योंकि यहाँ पे जंगली जानवर वगैरह घूमते रहते हैं, तो यहाँ पे किसी भी प्रकार की अनुमति नहीं है हस्तक्षेप की। हस्तक्षेप मतलब इंटरफियर। दूसरा होता है उससे बाहर वाला, ये वाला, ये पहला नंबर, ये दूसरा नंबर, इसको बोलते हैं बफर जोन। यहाँ पे कुछ सीमित अनुमति होती है, यहाँ पे कुछ लोग रहते हैं, लोकल लोग रहते हैं, जैसे ग्रामीण लोग हो गए, कबीले वाले लोग हो गए, वो वहीं से पेड़ वगैरह काटते हैं, वहीं रहते हैं, पौधों की रक्षा भी करते हैं, इस तरह से रहते हैं, ठीक है, ज्यादा अनुमति नहीं है। और तीसरा है जो सबसे बाहर वाला क्षेत्र होता है, ये पारिस्थितिकी तंत्र की क्षति, इसमें भी कुछ कुछ चीजें वैलिड है, कुछ कुछ काम करने की अनुमति है, लेकिन ऐसे काम करने हैं जिससे कि पौधों को या पर्यावरण को नुकसान नहीं होना चाहिए, ठीक है। इधर देखो बीच में है ना रोड भी आ जाती है, कोई बिल्डिंगें भी आ जाती है, कोई गाँव भी बसा हुआ आ जाता है, ऐसे भी आता है। अब यहाँ पे ये चीजें देख लो कि ये यूनेस्को इसको करती है, ये एक बार आया हुआ है, ये मैब संचालित है। मैब क्या होता है? मैन एंड बायोस्फीयर, इसमें मानव और बायोस्फीयर दोनों का योगदान होता है, क्योंकि मैंने कहा ना कुछ कबीले वाले रोग भी रहते हैं यहाँ पे, ठीक है। और भारत में बायोस्फीयर जो है रिजर्व 1986 में प्रारंभ हुआ था। ये सब अगर बायोस्फीयर के बारे में आया तो थोड़ा सा आपको लिखना पड़ेगा। ये टिप्पणी में आते हैं, टिप्पणी, टिप्पणी वाले पॉइंट में विशेषता क्या है भाई यहाँ पे? तो यहाँ पे देखो एक तो पर्यावरण संरक्षित हो रहा है, प्राक्षण हो रहा है, पारिस्थितिकी संतुलन बन रहा है, राष्ट्रीय उद्यान और उनके चारों ओर के क्षेत्र जो है वे विकसित होते हैं, ठीक है, इससे बायोस्फीयर से। राष्ट्रीय उद्यान इससे थोड़ा छोटा होता है, राष्ट्रीय उद्यान भी पढ़ रहे हैं अपन। बायोस्फीयर में आदान प्रदान होना चाहिए जिससे प्रबंधन और उन्हें विकसित करने में सहयोग प्राप्त हो सके और जीवों की मॉनिटरिंग हो, मतलब जीवों में दे, उनको देख रेख कर पाए। उद्देश्य क्या है? सबसे पहला संरक्षण, जीवों को संरक्षित करना है, शोध करना है अपन को। अगर अपन को कोई रिसर्च करनी है किसी जीव के बारे में, किसी पौधे के बारे में, तो अपन यहाँ पे जाके परमिशन कर लेके, गवर्नमेंट से परमिशन लेके यहाँ पे शोध कर सकते हैं। ऐसे ही नहीं मुंह उठा के नहीं जाना है, ठीक है, उसके लिए परमिशन लेनी पड़ेगी। फिर उसके बाद है विकासीय भूमिका है, यहाँ पे वन्य आबादी है जिससे विकास की संभावना है, जातियां सुरक्षित रह पा रही है, दुर्लभ जातियां जो कहीं नहीं मिलती है वो यहाँ पे संरक्षित हो पाती है। उसके बाद है नेशनल पार्क, ये भी स्वस्थान है, ये सब स्वस्थानीय संरक्षण के एग्जाम्पल पूछ रहे हैं, बता रहे हैं अपन यूपी 2021 में। नेशनल पार्क क्या है? ये प्रतिबंधित क्षेत्र होते हैं और यहाँ पे भी चीजों को संरक्षित किया जाता है, लेकिन बायोस्फीयर बहुत बड़ा होता है और नेशनल पार्क उससे थोड़े छोटे होते हैं, ठीक है। और कितने हो गए हैं इंडिया में? 106 है अभी। राष्ट्रीय नेशनल पार्क की स्थापना केंद्र सरकार के द्वारा की जाती है, उसकी स्थापना यूनेस्को ने की थी और इसका संचालन जो है वो आईयूसीएन करता है। ये डिफरेंस भी है दोनों में। ये श्रेणी सेकंड के अंदर आते हैं। सेकंड क्या होती है? देखो यूज आईयूसीएन ने कुछ कैटेगरीज बनाई हुई है, ये जितने भी अपने अभी national park, wild sanctuary, biosphere, तो ये श्रेणी बनाई हुई है, वो आईयूसीएन ने बनाई हुई है, ठीक है। तो उसका संचालन तो यूनेस्को कर रहा है, तो उसमें तो श्रेणी की बात आएगी ही नहीं। इसका संचालन आईयूसीएन कर रहा है, तो आईयूसीएन ने इसको सेकंड श्रेणी के अंदर रखा हुआ है। किसको? नेशनल पार्क को। केंद्र सरकार करती है इसका। ये भाई क्वेश्चन आया हुआ है, देख लो, एमपी में 2020 में और बिहार 2021 में। सबसे पहले तो सबसे पहला नेशनल पार्क कौन सा है? जिम कॉर्बेट है, ये एमसीक्यू है, उत्तराखंड में आया हुआ है। उसके बाद चार राष्ट्रीय उद्यानों के नाम लिखने के लिए भी आ चुका है क्वेश्चन, तो आपको थोड़े से ध्यान होने चाहिए, स्पेशली जो आपके राज्य में।
Bandhavgarh, Jim Corbett park, Gir Gujarat में और दुधवा राष्ट्रीय। इसके अलावा भी आपको कोई चार पता हो तो आपकी चॉइस है। मैंने चार लिख दिए, बिहार 2021 में क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और छोटी, राष्ट्रीय उद्यान से थोड़ा और छोटा लेवल, ठीक है। इसमें क्या होता है, इन सीटू, ये भी स्वस्थानीय, ये सब स्वस्थानीय संरक्षण के उदाहरण हैं। यहाँ पे भी क्या होते हैं, मानवीय गतिविधियों की अनुमति होती है, लेकिन छोटी मोटी, ज्यादा नहीं, ठीक है। प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए इससे, उस एक्टिविटी से। यहाँ पे भी जो है पेड़ पौधों को सुरक्षित किया जाता है, ये भी आईयूसीएन इसको करता है और फोर्थ श्रेणी के अंदर ही आता है। उसके बाद अपना आता है पवित्र उपवन, छत्तीसगढ़ 2021 में टिप्पणी वाले क्वेश्चन में आने के चांसेस। पवित्र उपवन क्या होते हैं, देखो हम बहुत धार्मिक हैं, हम क्या करते हैं, पीपल है, तुलसी है, है ना, इनको बहुत पवित्र मानते हैं। तो ऐसी चीजें जो हमारे धार्मिक ग्रंथों में बहुत पवित्र है, तो हम उसको क्या कर देते हैं, प्रोटेक्ट कर देते हैं। जैसे वो खेजड़ी आंदोलन पढ़ा हुआ आपने, चिपको आंदोलन, उसमें क्या करते हैं, वो खेजड़ी को भाई भगवान की तरह पूजते थे, तो खेजड़ी को बचाने के लिए उन्होंने उनसे चिपक गए कि भाई ये तो हमारे लिए बहुत पवित्र है। तो ऐसे पवित्र उपवन या जो अपन बोलते हैं स्क्रेड, स्कैरेड जो अपने होते हैं गार्डन, उनको अपन प्रोटेक्ट करते हैं, जहां पे सामाजिक और धार्मिक विश्वास के आधार पर अपन चीजों को क्या करते हैं, संरक्षित करते हैं। बरगद का है, पीपल का है, कोई जानवर है, जैसे गाय हमारी माता है, हमको उसको प्रोटेक्ट करना है, मारने नहीं देना है किसी को, ऐसे एक कामयाब तरीका है। और मानवीय गतिविधियां इसमें भी क्या होती है, प्रतिबंधित होती है। इसमें वो लोकल लोग होते हैं, वो कह देते हैं कि ये जंगल बहुत पवित्र है, यहाँ पे जैसे वो बुद्ध का वही पेड़ है बिहार में, है ना, जहाँ पे उनको वो हासिल हुआ था बौद्ध वृक्ष, तो वो उसको पवित्र मानते हैं, उसको नुकसान नहीं पहुंचाने देंगे ऐसे। तो यहाँ पे क्या करते हैं हम, ये भी स्वस्थाने का तरीका है। और पवित्र उपवन कहाँ कहाँ पे अपने, देखो राजस्थान में है, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, कर्नाटक में, केरल में, ये सब जो है इसके अंदर आएंगे। पवित्र उपवन का क्या है, पर्यावरण को संरक्षित करने का ही तरीका है। यहाँ पे भी क्या करते हैं, जीवों को और पर्यावरण को संरक्षित किया जाता है। स्वस्थानीय संरक्षण की क्या महत्व है, एक तो भाई जो जीव जहां होता है वहीं पे संरक्षित हो जाता है, परागणकर्ताओं को नुकसान नहीं होता, सहजीवन वाले उस पर कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता है। ऐसी प्रजातियां भी संरक्षित हो जाती है जिनके बारे में जानकारी नहीं है। आपने तो पूरा भाई जंगल संरक्षित कर रखा है, उसके अंदर बहुत सारे ऐसे जीव है जिसके बारे में आपको पता नहीं है, लेकिन वो भी संरक्षित हो रहे हैं। प्रकृति में जीव प्रजातियों की फिटनेस बनी रहती है, मतलब वो आराम से जनन कर पाएंगे, उनके पर, प्राकृतिक पर्यावरण में रह पाएंगे।
इससे क्या होता है? सहविकास होता रहता है, बहुत सारी जातियाँ आपस में साथ साथ बढ़ती रहती है। इंडेमिक प्रजातियों के लिए अनुकूलनशीलता भी सुनिश्चित होती है। भाई एक और आ गई है, इससे पहले कि परिस्थितियाँ तुम्हारी ज़िंदगी की दिशा बदल दे। भाई अभी भी समय है, अभी भी पंद्रह दिन है बिहार वाले बच्चों के लिए, एक तारीख को एग्ज़ाम है है ना? तो परिस्थितियाँ अभी भी बदली नहीं है, वही है, वही One-Shot है, वही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वही मैं हूँ। तो अभी भी कुछ बदला नहीं है। अगर अभी भी आपने कुछ नहीं पढ़ा है तो ऐसे हार नहीं माननी है कि ये बस मेरे मेरे को तो फेल ही होना है, अब मेरा कुछ नहीं हो सकता, दस दिन बचे हैं, पंद्रह दिन बचे हैं, क्या करूँगा मैं या क्या करूँगी मैं, ठीक है? तो ऐसे निराश नहीं होना है, उससे पहले उठो और जागो, दिखाओ और अपनी परिस्थितियों को ही बदल दो, ठीक है? तो अभी भी टाइम है, One-Shot पड़े हैं आपके पास, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पड़े हैं आपके पास, हार नहीं माननी है, कैसे भी करके बस करना है। और जो बच्चे ऐप के हैं उनके पास तो दुनिया भर की फैसिलिटी पड़ी हुई है अंदर, कुछ भी बचा नहीं है, सब कुछ है उनके पास। तो बस आपको करना है अब अब काम, और कोई आपकी मदद नहीं कर सकता है अब सिवाय आपके, ठीक है? तो इसको ध्यान में रखते हुए आगे के टॉपिक पे चलते हैं। बाहरी स्थानीय संरक्षण, दूसरा वाला अपना पॉइंट। इसमें क्या करते हैं कि जो जीव होता है उसको अपने आवास से उठा के कहीं और पे संरक्षित करना पड़ता है। एक्स सी टू है ये, वहीं के वहीं पे संरक्षित नहीं करते हैं उसको, उसको वहाँ से ले आते हैं। हो सकता है जहाँ पे वो रह रहा हो वहाँ पे पर्यावरण अच्छा नहीं हो, उससे उसको नुकसान हो रहा हो, उसको कहीं और ले आएँगे और वहाँ पे लैब में या जू के अंदर या बॉटनिकल गार्डन के अंदर ऐसे संरक्षित किया जाता है। यहाँ पे एमसीक्यू में ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं जहाँ पे पूछा जाता है कि निम्न में से बाहरी स्थानीय संरक्षण कौन सा है, स्वस्थानीय संरक्षण कौन सा है। आपको पता होना चाहिए स्वस्थानीय कौन कौन से थे और बाहरी स्थानीय कौन कौन से थे। देखो राष्ट्रीय उद्यान, आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, बायोस्फीयर, पवित्र उपवन, ये जो है सारे कैसे हैं, स्वस्थानीय संरक्षण, क्योंकि ये बहुत बड़े एरिया में है। अब जो आने वाले हैं वो बाहरी स्थानीय हैं, ये छोटे छोटे रहेंगे, जू हो गया है ना, बॉटनिकल गार्डन हो गया, पार्क हो गया, ये सब क्या है, छोटे छोटे लेवल के हैं। और ये सारे इसमें क्या करते हैं, दो तीन जगहों से जानवर पौधे उठा के लाके एक जगह पे उनको क्या करते हैं, संरक्षित करते हैं। तो यहाँ पे क्या करते हैं, कहीं और जहाँ पे जीव रहता है उस जगह से कहीं और संरक्षित किया जाता है। जीवों को उनके प्राकृतिक आवास से बाहर मानव निर्मित आवास में रखा जाता है। और इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? बहिस्थानीय संरक्षण कहते हैं। इसके क्या क्या तरीके हैं? तरीके पढ़ लो भाई। जैसे जंतु उद्यान, ये भाई ऑप्शनल आते हैं एमसीक्यू में बार बार क्वेश्चन आ रहे हैं, ये वाले। चार ऑप्शन देके पूछते हैं, बाहर स्थान कौन सा है, स्वस्थान कौन सा है। तो ध्यान रख लेना, एक तो ये हो गया जंतु, जूलॉजिकल गार्डन, यहाँ पे जानवरों को संरक्षित किया जाता है। वानस्पतिक उद्यान, इसमें बच्चों को बहुत कंफ्यूजन होता है, ये बाहर स्थान वाला है, यहाँ पे प्लांट को करते हैं, ठीक है। उसके बाद छोटे मोटे और हैं, ये सब भी बाह्य स्थाने हैं। उसमें से ये वाला जो है बिहार 2022 में टिप्पणी में आया हुआ है, तो मैंने यहाँ पे परिभाषा लिख दी है, वैसे उसकी अभी डिटेल भी आएगा इनका। जू है, निम्न ताप परिरक्षण है, ये अभी क्या आ रहा है, क्रायो प्रिजर्वेशन, शीत परिरक्षण। ये भाई शॉर्ट टाइप में मिलेगा आपको, क्योंकि ये चैप्टर नंबर नाइन से भी लिंक्ड है। जीन बैंक या जीन लाइब्रेरी, इसमें क्या करते हैं, जीन्स को, उसके जेनेटिक मटेरियल को जो है या तो minus one ninety degree centigrade पर लिक्विड नाइट्रोजन पे सुरक्षित कर देते हैं। परिभाषा मैंने यहाँ लिखी हुई है, नीचे भी आएगी। और बीज या वीर, वीर सिमन, किसी जी एनिमल का सिमन ले लिया, काउ का या आ, किसी भी एनिमल का, उसको प्रोटेक्ट कर दिया, जब उसकी जरूरत हो तब उसको काम में ले लो। इससे क्या होगा, उसका जेनेटिक मटेरियल सुरक्षित हो जाएगा। कोई ऐसी जाति जो विलुप्त हो गई है, आपको कहीं मिल गई, तो आप उसको कैसे रखोगे, मरेगी तो सही वो कभी ना कभी। तो उसका जेनेटिक मटेरियल कुछ लेके आप क्या कर सकते हो, सुरक्षित कर सकते हो, उसका बीज सुरक्षित कर सकते हो, उसको रख दो minus one ninety degree centigrade पे लिक्विड नाइट्रोजन पे, बहुत सालों तक वो ऐसी अपनी अवस्था में बनी रहेगी। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, ये चैप्टर फोर में पढ़ा हुआ है। टेस्ट ट्यूब में अपन क्या कर सकते हैं, फर्टिलाइजेशन करा के कोई जीव उत्पन्न कर सकते हैं, पात्रे निषेचन करवा सकते हैं किसी का भी। ये छोटे मोटे हैं, इनकी हेडिंग ध्यान रखें। उत्तक संवर्धन, टिश्यू कल्चर कर सकते हो आप। क्या होता है ये सारी बातें मैं अभी बता रही हूँ। सबसे पहला है क्रायो प्रिजर्वेशन। क्रायो प्रिजर्वेशन को क्या बोलते हैं, शीत परिरक्षण भी बोलते हैं। इसमें क्या करते हैं, कोई भी बीज यहाँ पे लिखा हुआ है और ये क्वेश्चन है बिहार वालों में, बिहार एमसीक्यू, कि क्रायो प्रिजर्वेशन में किस किस को संरक्षित कर सकते हो। युग्मक कर सकते हो, बीज कर सकते हो, बीजाणु कर सकते हो, भ्रूण कर सकते हो, सिमन कर सकते हो, सब कर सकते हो। ये वो जो जीन बैंक है वो भी इसी का हिस्सा है। जीन बैंक में इसी के माध्यम से चीजों को संरक्षित करते हैं। माइनस वन नाइनटी डिग्री सेंटीग्रेड द्रवित नाइट्रोजन, लिक्विड नाइट्रोजन पे इन चीजों को रख देते हैं। बहुत ठंडी है, minus one ninety degree centigrade. इससे वो परागकण, परागकण को भी कर सकते हो, इसको परागकण बैंक भी बोलते हैं, ये पहले आ चुका है। उस पर संरक्षित कर देते हैं तो वो कई सालों तक एज it is अपनी अवस्था में बना रहता है। तो अपन को जब रिसर्च करनी हो या कुछ काम में लेना हो तो अपन कर सकते हैं। जिन्होंने चैप्टर नंबर नाइन पढ़ा है उन्होंने एम ई ओ टी वाले मेथड में इसको पढ़ा था कि वो बफेलो का जो है सिमन लाते हैं फॉरेन से, उसको इस पे संरक्षित कर देते हैं और फिर काऊ से उसका निषेचन करवाते हैं। ठीक है, जीन बैंक इसी का हिस्सा है। इसमें क्या किया जाता है, विभिन्न प्रकार के वीर्य, अब वीर्य जीन नहीं है ऐसा मत कहना, वीर्य के अंदर शुक्राणु होंगे, शुक्राणु के अंदर जेनेटिक मटेरियल होगा तो जीन हो गया ना। जीन है, युग्मक है आदि को इसमें इसी मेथड से इसमें संरक्षित कर देते हैं। बैंक है भाई, बैंक में क्या जमा होता है, पैसा। यहाँ पे क्या जमा है, जीन, तो जीन बैंक कह दो इसको। उसके बाद है पात्र निषेचन, जिसको अपन टेस्ट ट्यूब बेबी कह के पढ़ते हैं। यहाँ पे क्या करते हैं, खाली एनिमल का नहीं पौधों का भी क्या करवाया जाता है, जनन करवाया जाता है। नर और मादा युग्मक को परख नली में मिला के कोई नया अपन क्या कर सकते हैं, निषेचन या जनन करवा सकते हैं। उत्तक संवर्धन, ये भाई चैप्टर नंबर नाइन का भी हिस्सा है, तो वैसे भी इंपॉर्टेंट है जिनके लिए चैप्टर नंबर नाइन में आया हुआ है। उत्तक संवर्धन क्या होता है, देखो इसमें क्या करते हैं, अपन एक संवर्धन माध्यम लेते हैं, संवर्धन माध्यम। संवर्धन माध्यम के अंदर क्या होता है, संवर्धन माध्यम कल्चर मीडियम। कल्चर मीडियम में वो सारी चीजें होती है जो किसी भी जीव को वृद्धि करने के लिए जरूरी होती है। ग्लूकोज, फैट, वसा, सब कुछ, सब कुछ रहता है, हार्मोन, सब कुछ रहता है। इसमें क्या करते हैं अपन, कोई कोशिका रख देते हैं, जनरली इसको एक्सप्लांट भी बोलते हैं। अब इस कोशिका को जब सब कुछ मिल रहा है तो ये धीरे धीरे क्या करेगी, वृद्धि करेगी और बहुत सारी कोशिकाएं बना लेगी। अब ये सारी कोशिकाएं अविभेदित है, अविभेदित कोशिका का समूह बन जाएगा, क्योंकि भाई सारी कोशिकाएं एक जैसी है लेकिन विभेदित नहीं हुई है, मतलब काम अभी बटा नहीं है, सब एक जैसी है। इसको बोलते हैं कैलस। क्या बोलते हैं, कैलस बोलते हैं इसको। फिर इनमें से आप अलग-अलग कोशिकाएं करके उनको लैब के अंदर, टेस्ट ट्यूब के अंदर डाल दो, अलग-अलग प्लांट उगा लो। जिसका भी आपने ये भाग लिया था, एक बार में बहुत सारे प्लांट बन जाएंगे। आप इसमें से छोटे-छोटे टुकड़े लेके सबको अलग-अलग टेस्ट ट्यूब में डाल दो, अलग-अलग प्लांट पैदा हो जाएंगे एक साथ। इसको बोलते हैं उत्तक संवर्धन। इससे विभिन्न प्रकार के उत्तकों का निर्माण किया जाता है। इसके एक विधि भी होती है, सूक्ष्म प्रवर्धन।
भाई जो चैप्टर नंबर नाइन पढ़े हुए हैं उनको पता है ये सारी चीजें, क्योंकि चैप्टर नंबर नाइन में ये सब डिटेल में। इसके द्वारा भाई बाहरी स्थानीय संरक्षण, घरों का बगीचा है, गार्डन है, ये सब बाहरी बाहरी स्थानीय संरक्षण का उदाहरण है। अब हमारे पास कुछ क्या है, कुछ अपन ने वर्ल्ड लेवल पे भी काम किए हैं इसके लिए, जहां पे ये अपन को याद रखना है, ये सब पीवाईक्यू है कि सबसे पहला पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था, तो सबसे पहला पृथ्वी सम्मेलन रियो डी जेनेरो में हुआ था। यह आ चुका है क्वेश्चन, ब्राजील के शहर जहां पे जैव विविधता को बचाने के लिए प्रयास किए गए हैं, है ना। आपसे पूछे क्या क्या प्रयास किए आपने, तो भाई बाहर स्थानीय स्वस्थानीय तो किया, लेकिन ये भी किया। इसके बाद है दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में विश्व शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया, इस पे भी क्वेश्चन है, जहां पे 190 देशों ने शपथ ली कि वो क्या करेंगे भाई, जैव विविधता को बचाएंगे। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन की डिमांड देख रहे हैं, यूपी 2020, एमपी 2020, छत्तीसगढ़ और राजस्थान, सब में ये क्वेश्चन आया है कि बहिर्स्थानीय और स्वस्थानीय संरक्षण में क्या अंतर है। फटाफट से छोटा छोटा लिख देते हैं। इसमें क्या होता है, जीव को उसके प्राकृतिक आवास में संरक्षित करते हैं। ये लिख लेना भाई। इसमें क्या होता है, जीव को उसके प्राकृतिक आवास से भिन्न अन्य आवास में या अन्य स्थान पर संरक्षित करते हैं। इसमें क्या करते हैं, किसी जीव के साथ, जीव जाति के साथ अन्य पारितंत्र भी संरक्षित हो जाता है। भाई आपने टाइगर को सुरक्षित करने के लिए नेशनल पार्क बनाया, नेशनल पार्क बनाया तो वहां पे हर किसी को आना जाना अलाउ नहीं है, तो टाइगर तो रिजर्व हो रहा है, साथ में वहां के पेड़ पौधे दूसरे जीव भी क्या हो रहे हैं, पूरा के पूरा पारितंत्र संरक्षित हो जाता है, पूरा के पूरा इकोसिस्टम प्रोटेक्ट हो जाता है, जीव के साथ अन्य पारितंत्र भी संरक्षित हो जाता है अपने आप ही, क्योंकि आपने वो पूरा एरिया पकड़ रखा है। इसमें क्या होता है, किसी विशेष जाति, किसी विशेष जाति जीव को ही संरक्षित किया जाता है।
इसमें तो जैसे आप भाई भालू पकड़ के लाए, भालू को जू में रख दिया तो भालू ही संरक्षित कर रहे हो ना, भालू के साथ पेड़ पौधे थोड़ी संरक्षित हो रहे हैं, उस जू में जितनी चीजें वही संरक्षित हो रही है, बा, बाकी कुछ नहीं हो रहा है जो आपने पर्टिकुलर लाके रखी है। तो भाई ये बाह्य स्थानीय संरक्षण है। इसके उदाहरण क्या है भाई, इसमें एक आप ये भी लिख सकते हो, यह कम खर्चीला व आसान तरीका है, ज्यादा इसमें भाई माता फोड़ी नहीं करनी पड़ेगी, करनी तो पड़ेगी लेकिन कम। यहाँ पे तो भाई आपको सारी फैसिलिटी देनी पड़ेगी। यह अधिक खर्चीला, जू बनाना पड़ेगा, बॉटनिकल गार्डन बनाना पड़ेगा, सब बनाना पड़ेगा। इसके क्या उदाहरण है, एक तो अपना बायोस्फीयर, राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जीव अभ्यारण्य और पवित्र वन, ये सब आ गए। इधर क्या क्या आएगा, इधर क्या क्या एग्जाम्पल थे, इधर भाई जू, वानस्पतिक उद्यान, ये बहुत आता है इसलिए मैं स्पेशली लिख रही हूँ बार बार। वानस्पतिक उद्यान क्या है, वानस्पतिक उद्यान क्या है, स्वस्थान है कि बहिस्थान है। हमको लगता है ये स्वस्थान है लेकिन ये बहिस्थान है। जंतु उद्यान, और भी अपन ने जो पढ़े जीन बैंक और ये फलाना ढिकाना वो सारे, ठीक है, जगह नहीं है इसलिए नहीं लिख रही, तो ये भाई लिख लिया होगा आपने। नेक्स्ट है अपना 2023 में रेड डाटा बुक क्या है। तो भाई आईयूसीएन जो है उसने एक बुक बनाई थी, इसको रेड डाटा क्यों कहते हैं, क्योंकि वैसे रेड कलर की है लेकिन इसमें बहुत सारे अलग-अलग कलर के पेजेस भी हैं। इसमें दुनिया में जो भी जातियां है खतरे पे है उन सब का ब्यौरा दे रखा है, उन सब के बारे में डिटेल दे रखी है। तो आ, दोनों जो अपने ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे भारत का zoological survey of India, zoological मतलब जंतुओं से रिलेटेड, और बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, उन्होंने भी अपने भारत की कुछ जातियों को इसमें इंक्लूड करवाया है। अब तो बहुत प्रकार की रेड डाटा बुक आने लग गई है, इंडिया की अलग और अमेरिका की अलग, लेकिन शुरुआत में एक ही थी जहां पे पूरे विश्व की जातियां थी, ठीक है। तो भारत में कौन-कौन सी जातियां जो है वो रेड डाटा बुक के अंदर आती है। तो रेड डाटा बुक क्या है, एक ऐसी बुक है जिसमें लुप्त होने की कगार पर पाई जाने वाली जातियों की लिस्ट बनी हुई है या सारणी बनी हुई है, ठीक है। इंडिया में ये ये जातियां जो है वो विलुप्त होने की कगार पर है, ये थोड़ा सा आपको याद रखना पड़ेगा। अब रेड डाटा बुक ये ऐसी दिखती है, इसमें भी मैंने कहा अब बहुत अलग अलग प्रकार की आने लग गई है। इसमें सिर्फ़ रेड पेज नहीं होते, इसमें बहुत सारे पेजेस होते हैं। ये आपको करना नहीं है, बस थोड़ा सा देख लो कि इसमें अलग अलग कलर के पेजेस होते हैं। रेड बोलते हैं इसमें, लेकिन रेड तो वही होता है जो बिल्कुल खतरे पे एकदम, या तो खत्म हो गई है या खतरे पे उनको रेड करते हैं। बाकी इसमें और अलग अलग कलर के पेजेस भी होते हैं, जो जैसे कि रेड कलर है वो क्रिटिकल इंडेंजर्ड है, मतलब बहुत ज़्यादा खतरे पे है। जो ब्लू है थोड़ा सा वो एक्सटिंक्ट वाइल्ड है, मतलब जो जंगली जाती है उसमें खतरे की कगार पे। एक्सटिंक्ट ये तो खत्म हो गई है, विलुप्त हो गई है, जो अब है ही नहीं इस दुनिया में एक भी जीव जिसका ज़िंदा नहीं है उसको एक्सटिंक्ट बोल देते हैं, ठीक है। फिर इंडेंजर्ड जो थोड़ा सा अगर नहीं बचाया गया तो खत्म हो जाएगी। वल्नरेबल जो कहीं कहीं पे पाई जाती है। नियर थ्रीटेंड जिनको सुरक्षा की ज़रूरत है। ऐसे करके अलग अलग तरह के पेजेस बनाए गए हैं जिसपे अलग अलग जातियों के नाम लिखे हुए हैं जो इस कैटेगरी में आती है। संकटग्रस्त प्रजातियाँ, इस पे टिप्पणी आई हुई है यूपी 2020 में कि संकटग्रस्त प्रजातियाँ क्या होती है। भाई ऐसी प्रजातियाँ जिसपे विलुप्त होने का खतरा है उनको अपन क्या बोलते हैं, संकटग्रस्त प्रजातियाँ। अगर इनको सही टाइम पे संरक्षित नहीं किया गया तो ये खत्म हो जाएगी। जैसे सिंह है, शेर है, एक सिंग वाला गेंडा है, ये सब धीरे धीरे क्या हो रहे हैं, खत्म हो रहे हैं। तो इस पे टिप्पणी आई है इसलिए थोड़ा सा बड़ा करा है मैंने इसको। भारत में कुछ एक दो अपन को एग्ज़ाम्पल देने पड़ेंगे, जैसे अपना प्यारा दोस्त चीता, पहले इतनी जातियाँ थी लेकिन अपन ने इसकी खाल, मांस, हड्डियों के चक्कर में इसको मारना शुरू कर दिया और भारत, भूटान, नेपाल और बांग्लादेश में अब केवल 2000 से भी कम टाइगर बचे। कहाँ इतने थे, कहाँ इतने आ गए हैं और अब भी नहीं बचाएँगे तो इसीलिए अपन टाइगर रिजर्व ऐसे करके जो है क्या बना रहे हैं, स्कीम्स चला रहे हैं। भारतीय गेंडे, ये भी विलुप्ति के कगार पे है, संकटग्रस्त प्रजातियों के एग्जाम्पल है ये ये इनको नहीं बचाएँगे तो ये सब गायब हो जाएँगे। तो इनके बारे में आपको थोड़ा थोड़ा लिखना पड़ेगा क्योंकि टिप्पणी पे आया है कम से कम तीन नंबर का क्वेश्चन, तो फिर चार लाइनें लिखोगे तो तीन नंबर तो नहीं मिलेंगे, तो थोड़ा थोड़ा आपको ये इसको बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। ये हमारे कुछ गेंडा, एक सिंग वाला, गोडावण है ना, और बटेर और शेर, ये सब जो है विलुप्ति की कगार पे। सुभेद जातियाँ क्या होती है, वल्नरेबल, ऐसी जातियाँ जिनकी संख्या तो अभी नॉर्मल है लेकिन अगर अपन ने इनको नहीं बचाया तो भविष्य में ये खत्म होने की कगार पे आ सकती है, उनको बोलते हैं वनरेबल जातियाँ, जो उधर ऑरेंज कलर के पेपर पे थी है ना उस लिस्ट में, वो वाली, ठीक है। तो सुभेद जातियाँ ये एक एक दो दो नंबर में पूछते हैं। दुर्लभ जातियाँ, आगे भी आई थी ये परिभाषा, ऐसी जातियाँ जो कहीं कहीं पे मिलती है, सब जगह नहीं है, जैसे कंगारू सिर्फ़ ऑस्ट्रेलिया में मिलता है, कीवी न्यूजीलैंड में मिलती है, फ्रूट नहीं बोल रही कीवी, पक्षी है, शतुरमुर्ग, ये सब दुर्लभ प्रजाति है। पांडा चाइना में मिलता है, अपने इधर तो मिलता ही नहीं है, लेके आए थे अपन, लेकिन वो मर गया, यहाँ पे रह नहीं पाया। अंतरराष्ट्रीय संरक्षण संस्था है। अब हमारे पास कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो इन लोगों को संरक्षण करने के लिए बनाई गई है, उसमें से एक दो के नाम और फुल फॉर्म आपको याद करनी पड़ेगी, हो सकता है कभी पूछ ले, कभी पूछी नहीं है लेकिन पूछ सकते हैं। सबसे पहला है CITES, conventional on international trade endangered species of wild fauna and flora. Fauna मतलब जहां पे जानवरों का ग्रुप होता है, जानवरों की स्टडी होती है, और फ्लोरा मतलब प्लांट की स्टडी या ग्रुप। ये क्या करती है, जो लोग जानवरों या पौधों को अवैध रूप से एक देश से दूसरे देश पे चोरी चोरी चुपके चुपके ले जाते हैं, वही बायोपायरेसी जो अपन ने पढ़ा था वो करते हैं, उनको रोकती है। और इसके 123 सदस्य हैं, ठीक है। तो ये साइट्स ये काम करती है। और ट्रैफिक क्या करती है, ट्रैफिक का भी यही है, ट्रेड रिकॉर्ड एंड एनालिसिस, ये भी यही काम करती है कि जो लोग चोरी चोरी चुपके चुपके चीजों को बेचते हैं, ले जाते हैं, व्यापार करते हैं, ट्रेड मतलब व्यापार, ये इसकी फुल फॉर्म है सबकी। खाल बेच रहे हैं, सिंग बेच रहे हैं, फर बेच रहे हैं, जंतुओं को मार रहे हैं, तो उनको रोकने के लिए बनाई हुई है, उस वो काम करती है, ठीक है। फिर है आईयूसीएन। आईयूसीएन क्या है बच्चों, 1969 में रेड डाटा दुर्बल और सुलभ जातियों को सूचीबद्ध करती है। आईयूसीएन क्या है, अभी अपन ने पढ़ा था, इसी ने जो है रेड डाटा बुक भी बनाई है और काफी जो अपने नेशनल पार्क है, वाइल्ड सेंचुरी है, उन सबको रन करने का काम जो है यही करती है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ये 2020 में इस पर टिप्पणी बोली थी कि विश्व वन्य जीव कोष क्या होता है, जिसको डब्ल्यू डब्ल्यू एफ भी कहते हैं, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, ठीक है। क्या करता है ये, फंड प्रोवाइड करवाता है। ये स्विट्जरलैंड में है इस, इसकी ब्रांच। और ये क्या करता है, जो भी आप किसी को संरक्षित करना चाहते हो, कोई कंट्री है जैसे हम है, टाइगर को बचाना चाह रहे थे, कोई उद्यान बनाना चाह रहे हैं और हमारे पास पैसे नहीं है, ठीक है, तो हम इनसे मदद मांग सकते हैं कि आप हमको इतना फंड दे दो तो हम टाइगर रिजर्व और नेशनल पार्क, क्योंकि इनको भाई चलाने में पैसा लगता है ना, ऐसा थोड़ी नेशनल पार्क बना दिया हुआ छुट्टी, इनको मेंटेन करना पड़ता है, लोग रखने पड़ेंगे, जॉब देनी पड़ेगी वहां पे लोगों को, प्रोटेक्शन देनी पड़ेगी, तो वो सारे के लिए खर्चा होता है। तो उस खर्चे को अगर अपन चाहें तो इनसे मदद मांग सकते हैं, हर किसी की नहीं करेंगे, उनको कुछ वैलिड लगेगा तो करेंगे, ठीक है। तो इंडिया में जो अपने टाइगर प्रोजेक्ट हैं, सर्प प्रोजेक्ट है, सांपों को बचाने वाले, गेंडा बचाने वाले जो प्रोजेक्ट है, उसका फंड अपन को यहीं से मिला है। पैसा, फंड मतलब पैसा, फंड मतलब पैसा, ठीक है। तो ये डब्ल्यू डब्ल्यू एफ जो है ये अपनी यहाँ की एक संस्था है, अंतरराष्ट्रीय संगठन संस्था। ये अपना जो है आज का One-Shot जो है खत्म होता है। हाँ, अब कोई दिक्कत? जितने भी बच्चे हैं I hope सभी ने लाइक कर दिया होगा। और इन्वायरमेंट वाला जो अपना चैप्टर है वो खत्म होता है यहाँ पे। बेटा सेशन स्टार्ट हो गया है प्रिया, 2024-25 वाला सेशन हम स्टार्ट कर चुके हैं, अग्नि बैच, ठीक है। हालाँकि आज बच्चे कम थे, शायद एनवायरनमेंट का एक चैप्टर था जो थोड़ा सा आपको इजी भी लगता है। और आज की क्लास अपन खत्म कर रहे हैं। कमेंट सेक्शन में लिख के बताएँ जो इंपॉर्टेंट मैंने आपको चीजें बताई हैं उन पे थोड़ा सा ध्यान दें, क्योंकि इन्वायरमेंट वाले चैप्टर लगते इजी है लेकिन हम इन पे समय ज्यादा नहीं गंवाना चाहते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें आपके काम में आएगी कि कहाँ से कौन सा क्वेश्चन आ सकता है। मिलते हैं नेक्स्ट कुछ ऐसे ही वीडियोस के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय बाय।